फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। देखिए, रिवीजन के लिए कुछ एमसीक्यूज लेके आई हूँ। तो अभी हमारा फाइनली बहुत से गवर्नमेंट फार्मासिस्ट एग्जाम्स होने हैं, है ना। तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो ये हमने पहले भी बहुत बार डिस्कस करे हुए हैं। ओके, तो भाई देखो, जैसे कि आपके रेलवे का एग्ज़ाम होना है आपका, और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में, जैसे हरियाणा में फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है, और जितने भी गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्जाम्स हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ओके, तो किसी भी फार्मा एग्जाम्स की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाली वीडियोज़ होती है उनके नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके। और देखो बच्चों, जो है मेरी वेबसाइट PHARMA MCQ dot in पर मैंने क्रैश कोर्स चलाए हुए हैं, तो वहाँ पर जाकर उनको विजिट करके आप उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। ओके, तो देखिए बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
कंपाउंड्स are, तो कह रहे हैं कि होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। तो इसके होमोसाइक्लिक का नाम देख के आपको क्या समझ आ रहा है, होमो, होमो का मतलब सेम हो गया, साइक्लिक का मतलब एक साइकिल है, मतलब कि, क्लोज्ड कंपाउंड आपको समझ आ रहा है, जैसे कि भाई कोई साइक्लिक कंपाउंड है, या तो तीन कार्बन का, चार कार्बन का, आ, मतलब कि है ना, इस टाइप से, मतलब एक साइक्लिक एक क्लोज्ड कंपाउंड आपको होमोसाइक्लिक से समझ आ रहा है कि एक टाइप का क्या होगा, ये क्लोज्ड कंपाउंड। क्योंकि आपके जब ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पढ़ते हो बच्चों, तो उसमें आपके क्या होते हैं, एक तो ओपन चेन कंपाउंड्स होते हैं, जैसे कि आपका, C S three, C S two, C S three, ये इस टाइप के कंपाउंड्स होते हैं आपके। ये क्या होते हैं, हमारे ओपन चेन कंपाउंड्स होते हैं, है ना। ये ओपन चेन कंपाउंड्स होते हैं, इनको ना ए साइक्लिक, मतलब कि कोई साइकिल नहीं है इनमें, इन्हें आप ए साइक्लिक कंपाउंड भी कहते हो और इनको ना एलिफैटिक कंपाउंड भी कहते हो। ये आपके होते हैं क्या, ये आपके होते हैं ओपन चेन कंपाउंड। फिर एक होता है closed chain compound. Closed chain compound ना हमारे साइक्लिक कंपाउंड होते हैं। क्लोज्ड चेन कंपाउंड क्या होते हैं, साइक्लिक कंपाउंड होते हैं। अब जो क्लोज्ड चेन कंपाउंड होते हैं वो आपके होमोसाइक्लिक होते हैं, मतलब कि साइक्लिक कंपाउंड है लेकिन सेम एटम होगा, जैसे कि कार्बन कार्बन ही प्रेजेंट होंगे, साइक्लिक फॉर्म होगी, लेकिन सारे जो है इसमें, अ, कार्बन होंगे, कोई भी हिटेरो एटम प्रेजेंट नहीं होगा। तो ये होमोसाइक्लिक हो गए। क्लोज्ड चेन कंपाउंड की बात करें जो साइक्लिक होते हैं, होमोसाइक्लिक हो गए, या फिर उनको कार्बोसाइक्लिक भी बोलते हैं, क्योंकि कार्बन ही प्रेजेंट होता है, है ना, हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में। फिर आपके दूसरे हिटीरोसाइक्लिक कंपाउंड होते हैं बच्चों, क्या होते हैं दूसरे हिटीरोसाइक्लिक, जिसमें कोई भी हिटीरो एटम प्रेजेंट होगा। हिटीरो एटम में कौन से पढ़ते हो भाई, हमारा जो हिटेरो एटम होता है, नाइट्रोजन होता है, सल्फर होता है, ऑक्सीजन होता है, ये क्या है हमारे हिटेरो एटम होते हैं। पूछ सकते हैं आपको ऑप्शन देके इनमें से कौन सा हिटेरो एटम नहीं है, इन तीनों के साथ में कार्बन मिल जाएगा आपको ऑप्शन में, है ना, तो कार्बन नहीं है, बाकी नाइट्रोजन सल्फर ऑक्सीजन हमारे हिटेरो एटम होते हैं। तो क्लोज्ड चेन कंपाउंड में बच्चों होमोसाइक्लिक होते हैं जिसमें सिर्फ कार्बन होंगे, और आपके जो होते हैं हिटेरोसाइक्लिक होते हैं जिसमें कार्बन के अलावा कोई हिटेरो एटम प्रेजेंट होगा। अब जो होमोसाइक्लिक है जिसमें सिर्फ कार्बन है वो या तो एरोमेटिक हो सकते हैं, जैसे कि आपकी बेंजीन होती है, एरोमेटिक होते हैं, और एक आपके होते हैं एलिसाइक्लिक हो सकते हैं, जैसे कि साइक्लोप्रोपेन हो गया ना, जैसे साइक्लोप्रोपेन हो गया, साइक्लोब्यूटेन हो गया, ये आपके एलिसाइक्लिक कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा मैंने आपको ब्रीफ बताने की कोशिश करी ये कंपाउंड्स के बारे में, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन हमारे प्रीवियस पेपर में आया हुआ था ना, तो इस करके तो इस टाइप के जो टॉपिक्स है ना, छोटे छोटे टॉपिक्स बना के भी मैं इस प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी, ताकि आपका मतलब एक तरीके से कंसेप्ट जो है यहाँ से क्लियर हो सके। ओके, आ, तो देखो होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स आपसे पूछा है, तो होमोसाइक्लिक में मैंने आपको बताया कि भाई क्लोज्ड चेन कंपाउंड्स होंगे ये, और होमो का मतलब कि सेम, इनमें ना सिर्फ कार्बन की ही चेन होगी, मतलब कि ये जो होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स जो होते हैं इनमें क्या होगा, रिंग में सिर्फ और सिर्फ क्या कार्बन प्रेजेंट होगा। हिटेरोसाइक्लिक में कार्बन के अलावा दूसरा hetero atom oxygen sulphur nitrogen present होगा, मैंने आपको बता दिया। होमोसाइक्लिक कम देखिए ओपन चेन कंपाउंड तो आपके कैसे होते हैं, वो तो होमोसाइ वो साइक्लिक कहाँ होते हैं, ओपन चेन कंपाउंड को तो आप ए साइक्लिक भी बोलते हो, क्या बोलते हो ए साइक्लिक, इनमें तो कोई साइकिल नहीं होती भाई। ओपन चेन में जैसे C S three, C S two, C S three, C S two, मतलब कि जो ये जैसे आ, इसमें से चार कार्बन वाला बना लो, पांच कार्बन, मतलब ये जो ओपन चेन होते हैं ये आपके होते हैं ओपन चेन, तो होमोसाइक्लिक नहीं हो, कट जाएगा। ए साइक्लिक तो ओपन चेन को ही बोलते हो, एलिफेटिक भी ओपन चेन को ही बोलते हो, बचा क्या साइक्लिक कंपाउंड। होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स जो होते हैं ये ऑप्शन डी साइक्लिक कंपाउंड भी इनको कहोगे, क्योंकि जो हमारे क्लोज्ड चेन दो टाइप के बताए, ओपन चेन और close chain. Closed chain compound को ही क्या बोलते हो, साइक्लिक कंपाउंड बोलते हो, और साइक्लिक में ही तो आपके क्लोज चेन कंपाउंड में दो टाइप के आते हैं, होमोसाइक्लिक और आपका हिटेरोसाइक्लिक। तो होमोसाइक्लिक कंपाउंड हमारे ऑप्शन डी बिल्कुल सिंपल हो गया, साइक्लिक कंपाउंड होते हैं, मेरे हिसाब से आपको समझ आ चुका। जैसे five membered ring is present in, तो भाई देखो तीन मेंबर्ड रिंग, चार मेंबर्ड रिंग, पाँच और छः मेंबर्ड रिंग के थोड़े से नाम आपको पता होने चाहिए, है ना। इसका एक वीडियो बना के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी, ओके। तो भाई देखो अभी पांच मेंबर आपसे रिंग पूछी है कौन सी होती है, देखो फ्यूरान दिया है, देखो फ्यूरान जो होता है ये फाइव मेंबर रिंग होता है और इसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, है ना। तो ये है फ्यूरान आपका, ठीक है, तो बिल्कुल सही है, फाइव मेंबर है। पायरोल भी फाइव मेंबर होता है, ये इसमें नाइट्रोजन होता है यहाँ पे, है ना, ये आपका पायरोल होता है, है ना, मतलब कि फाइव मेंबर रिंग है। थायोफिन में ना यहाँ पर सल्फर होता है, ये है हो गया आपका थायोफिन, तो ये भी पांच मेंबर है, तो ये तीनों ही पांच मेंबर रिंग है। भाई ऐसे पूछ लेंगे five membered ring containing oxygen atom, तो फ्यूरान होता है, नाइट्रोजन वाला पायरोल, और थायोफिन में सल्फर है, थाया वर्ड ही सल्फर के लिए यूज होता है बच्चों, आपको पता ही है। तो थोड़ा सा क्वेश्चन इस टाइप से भी पूछ सकते हैं, क्वेश्चन का कुछ नहीं पता होता है ना। नेक्स्ट है general formula for alkyne, alkane, alkene, alkyne पढ़े हैं, तो एल्काइन का जनरल फॉर्मूला पूछा है। भाई देखो एल्केन जो होते हैं ना हमारे एल्केन, एल्केन का general formula C N H two N plus two होता है। जैसे कि हम मीथेन बनाते हैं, अगर सी वन होगा, सी वन होगा तो आपका एच कितना होगा, मतलब यहाँ वन रखो two plus two four, C H four है ना।
अगर कार्बन वन है, एक कार्बन वाला मीथेन हो गया, दो वाले के लिए इथेन होता है, फिर प्रोपेन, ब्यूटेन, वो सब आप थोड़ा सा इतना पता होना चाहिए बेसिक सा केमिस्ट्री का, है ना। ठीक है, तो जनरल फॉर्मूला फॉर एल्काइन पूछे तो एल्केन का हो गया, उसके बाद एक एल्कीन होते हैं, फिर एल्काइन होता है। अगर हम कहें एल्कीन का, एल्कीन का C N H two N हो जाएगा एल्कीन का, और एल्काइन की बात करोगे बच्चों तो C N H two N minus two होगा मेरे बच्चों। तो आंसर देखो इसमें ऑप्शन में option A C N H two N minus two, option A हो जाएगा बच्चों बिल्कुल। General formula of alkyne C N H two N minus two होता है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बाकी ऑप्शन बी में C N H two N plus two दिया हुआ है, this is general formula of alkane, है ना, अभी बताया मैंने आपको। और C N H two N होगा general formula of alkene, alkene है ये, ओके। तो ऑप्शन जो है ए बिल्कुल सही हो गया हमारा। नेक्स्ट है which macro nutrient is the primary source of energy for the human body. Human body के लिए प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी आप लोगों से पूछा है, primary source of energy carbohydrate, protein, fat या विटामिन, है ना। तो अब देखो यहाँ पर ये मत सोचना फैट होगा, भाई फैट है ना सबसे ज़्यादा, भाई पर ग्राम एनर्जी की बात करेंगे तो फैट से ना एक ग्राम फैट से लगभग नाइन किलो कैलोरी एनर्जी ऑब्टेन होती है अपने को। लेकिन जो प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी है बच्चों वो आपका कार्बोहाइड्रेट होगा, है ना, ऑप्शन ए। तो भाई थोड़ा ध्यान रखना कि भाई एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से लगभग आपका फोर किलो कैलोरी, ऑलमोस्ट बता रही हूँ, four kilo calorie energy obtain होता है। और प्रोटीन से भी लगभग लगभग सेम ही होता है ना, लगभग फोर किलो कैलोरी। लेकिन फैट पर ग्राम, एक ग्राम फैट जो है वो आपको प्रोवाइड करेंगे नाइन किलो कैलोरी, है ना, पर ग्राम, मतलब कि जो एक ग्राम फैट से आपको nine kilo calorie energy obtain होती है, ठीक है। तो प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी आपसे पूछे तो आप क्या कहोगे, कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट है lactose is made up of, lactose किसका बना हुआ है, पहले तो पता होना चाहिए लैक्टोज आपका किस में आता है, डाइसैकेराइड में आता है, बिल्कुल आता है, हम पढ़ते हैं मोनोसैकेराइड, कार्बोहाइड्रेट में मोनोसैकेराइड पढ़ते हैं, ग्लूकोज, मैनोज, गैलेक्टोज हमारा मोनोसैकेराइड होते हैं, है ना। उसके बाद हमारे डाइसैकेराइड होते हैं, मतलब ओलिगोसैकेराइड होते हैं, उसमें टू टू सिक्स कार्बन वाले ओलिगोसैकेराइड्स होते हैं, उसमें ड्राई डाइसैकेराइड होते हैं जैसे लैक्टोज हो गया, माल्टोज हो गया और फ्रक्टोज हो गया, ये हमारे क्या, सुक्रोज, सॉरी सुक्रोज है ना। डाइसैकेराइड में कौन से आते हैं, lactose, maltose and sucrose, sucrose आता है डाइसैकेराइड में। तो लैक्टोज में ग्लूकोज के साथ गैलेक्टोज होगा बच्चों, माल्टोज में दोनों ग्लूकोज होते हैं, सुक्रोज में ग्लूकोज के साथ फ्रक्टोज होता है। तो इसका आंसर क्या हो गया, one glucose and one galactose, option A में ही दिखाई दे रहा है, ऑप्शन ए ही राइट हो गया, है ना। बाकी टू ग्लूकोज तो आपके किसमें हो गए, इसमें माल्टोज में दोनों ग्लूकोज है और फ्रक्टोज प्लस सुक्रोज है, सुक्रोज में ग्लूकोज के साथ फ्रक्टोज है, सुक्रोज में क्या है ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ये जो है ये आपका सुक्रोज हो जाएगा। तो आपका आंसर ऑप्शन ए मेरे हिसाब से क्लियर है। नेक्स्ट है विटामिन कंटेनिंग स्टीरोइडल मोइटी, भाई ऐसे मतलब कि जो स्टीरोइडल होता है ना वो जैसे कि कौन सा विटामिन स्टीरोइडल है, एक आपका आता है कौन सा पोटाशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक, मतलब कि डायूरेटिक कौन सा स्टीरोइडल है, है ना। और एक आपकी एंटीबायोटिक में भी आई थिंक एक वो पढ़ते हो आप, फ्यूसिडिक एसिड होता है, वो भी स्टीरोइडल होता है, है ना। थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। कौन सा विटामिन है जो स्टीरोइडल है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ऑप्शंस देख लो इसके क्या क्या है। विटामिन डी है, विटामिन ए, विटामिन ई या विटामिन बी ट्वेल्व। तो विटामिन जो स्टीरोइडल होता है हमारा, विटामिन डी जो होता है स्टीरोइडल होता है, है ना। विटामिन डी कैल्शियम और फॉस्फोरस के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। विटामिन की डेफिशिएंसी से चिल्ड्रन में रिकेट्स हो जाएगा, अडल्ट्स में ओस्टियोमलेशिया हो जाएगा, है ना। विटामिन डी हो जाएगा जो स्टीरोइडल होता है। और विटामिन ए आपको पता है नाइट ब्लाइंडनेस कोज करा देता है, बाइटोट स्पॉट हो जाता है विटामिन ए की डेफिशिएंसी से। विटामिन ई जो है, ई जो है ये टोकोफेरोल डेरिवेटिव होता है, क्रोमेन रिंग होती है ई में, बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन होता है। विटामिन का बहुत ही बढ़िया वीडियो बनाया हुआ है भाई बच्चों, वो वीडियो देख लेना, है ना। ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट है which vitamin is also called retinol. तो रेटिनोल अभी बताया, विटामिन ए को ही तो बोलते हो रेटिनोल, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है प्रोटीन्स आर पॉलीमर ऑफ, तो प्रोटीन्स किसके पॉलीमर है भाई? पॉलीमर है ये, तो इनका मोनोमर यूनिट कौन सा है, किससे मिलके आपके प्रोटीन बनते हैं, किससे मिलके बने होते हैं, मोनोमर यूनिट बताना है। तो अमीनो एसिड से मिलके बने होते हैं हमारे प्रोटीन्स, तो किससे? ऑप्शन डी, अमीनो एसिड से मिलके बनते हैं हमारे प्रोटीन्स, है ना। अमीनो एसिड के बीच में हमने पढ़ा हुआ है कि इसमें पेप्टाइड बॉन्ड होता है, सी ओ एन एच, है ना। तो ये हमारा कौन सा बॉन्ड होता है? पेप्टाइड बॉन्ड, जिसको अमाइड बॉन्ड भी कहा जाता है, अमीनो एसिड के बीच में होता है। तो proteins are the polymer of amino acid, amino acid से मिल मिलके बने होते हैं हमारे प्रोटीन्स, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है study of therapeutic use and effect of drug, है ना। तो ड्रग का थेरेप्यूटिक यूज है, ड्रग का इफेक्ट है, इसकी स्टडी को क्या बोलेंगे भाई? फार्माकोकाइनेटिक या फार्माकोडायनेमिक। तो pharmacology जो होता है उसके दो ब्रांचेज हम फार्माकोकाइनेटिक फार्माकोडायनेमिक पढ़ते हैं। फार्माकोकाइनेटिक में तो आप एडीएमई की स्टडी पढ़ते हो, absorption, distribution, metabolism and excretion की स्टडी, है ना। और pharmacodynamic what drug does to the body, तो ड्रग का जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन वो आपका फार्माकोडायनेमिक में आएगा। लेकिन कह रहा है study of therapeutic use and effect of drug, तो ये हमारा फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में पढ़ते हो, थेरेप्यूटिक यूज है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है magic remedies does not include, तो आप drug and magic remedies act जब पढ़ते हो ना तो उसमें आता है भाई मैजिक रेमेडीज कौन कौन सी होती है, तो वहाँ से क्वेश्चन है। तो मैजिक रेमेडीज में क्या नहीं आता भाई? तलिस्मा, मंत्र, कवच, ये सारे मैजिक रेमेडीज में आते हैं। डज नॉट इंक्लूड में any notice, circular, label, wrappers, ये सारी आपकी क्या एडवर्टीजमेंट में आती है ना, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है full form of I A E C का फुल फॉर्म आप लोगों ने बताना है। तो इसका देखो इंस्टीट्यूशनल है तीनों ऑप्शन में, तीनों में ही एनिमल है, है ना। तो इथिक्स कमेटी ऑप्शन ए वाला हो जाएगा। कॉरपोरेशन नहीं होता या एंटाइटल नहीं होता, ऑप्शन नहीं होगा, इंस्टीट्यूशनल एनिमल इथिक्स कमेटी होता है।
नेक्स्ट है main objective of poison act. देखिए पॉइजन एक्ट पढ़ते हो 1919 का है ना एक्ट, और उनके ईयर तो आपको पता होना ही चाहिए। पॉइजन एक्ट कब का है? 1919 का। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है भाई पॉइजन एक्ट का? कह रहे control the import of poison, कह रहे पॉइजन के इम्पोर्ट को कंट्रोल करना, फिर कह रहे control the possession of poison, poison के पोजेशन को कंट्रोल करेंगे या फिर सेल को। तो देखिए इसमें सारे आते हैं, control of import, possession and sale of poison, ये ऑब्जेक्टिव होता है हमारे पॉइजन एक्ट का। ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। नेक्स्ट है which of the following is a major advantage of parenteral drug administration. Parenteral drug administration का मेजर एडवांटेज आप लोगों ने बताना है। पेरेंट्रल ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन का मेजर एडवांटेज क्या होता है? कह रहे slow and controlled drug release, convenient और non invasive, bypass the first pass metabolism, suitable for drug with bitter taste. तो आपने ना मेजर एडवांटेज बताना है, तो मेजर में हो जाएगा बाईपास, जो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होता है इसमें बाईपास हो जाता है पेरेंट्रल में, है ना। नेक्स्ट है dash injections are given into subarachnoid space that surround the spinal cord. कौन से इंजेक्शंस दिए जाते हैं सब अरेक्नॉइड स्पेस में that surround the spinal cord? तो कौन से टाइप के इंजेक्शंस दिए जाते हैं? इंट्रासिस्टर्नल, इंट्राथीकल, पेरिड्यूरल या इंट्रा एर्टिकुलर, है ना। तो कौन से इंजेक्शंस दिए जाते हैं subarachnoid space that surrounds the spinal cord, है ना। तो ये आपके होते हैं कौन से? इंट्राथीकल इंजेक्शंस होते हैं। ऑप्शन हो जाएगा बच्चों बी। कौन से टाइप के होते हैं? इंट्राथीकल इंजेक्शंस दिए जाते हैं कहाँ पर? Subarachnoid space that surrounds the spinal cord. जैसे which is ultra short acting, देखो भैया ultra short acting beta blocker की बात हो रही है। Ultra short acting beta blocker used intravenously in urgent setting. Option देख लो इसके क्या क्या है, एस्मोलोल, एटिनोलोल है, मिटोप्रोलोल है, टिमोलोल है। तो इसमें जो अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग में हमारा एस्मोलोल आता है, कौन सा आता है? ऑप्शन ए एस्मोलोल क्या है? Ultra short acting beta blocker. Next physostigmine is an example for, physostigmine किसका एग्जाम्पल है? एड्रीनर्जिक ड्रग है, एंटीकोलिनर्जिक है, एड्रीनर्जिक ब्लॉकर या एंटीकोलिनेस्टरेज। तो बताइए फाइसोस्टिग्मीन। देखिए जब आप एंटीकोलिनेस्टेजेस पढ़ते हो ना, जिनको इनडायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग भी कहा जाता है, तो उसमें ना आपकी ये ड्रग आएगी जो है फाइसोस्टिग्मीन। देखो ऑप्शन डी हो जाएगा। रिवर्सिबल एंटीकोलिनेस्टेजेस में जो कार्बामेट्स होती है ना, जब आप क्लासिफिकेशन पढ़ते हो एंटीकोलिनेस्टेज, एंटीकोलिनेस्टेजेस जो होते हैं ये क्या करते हैं, कोलिनेस्टेज एंजाइम को इनहिबिट करा देंगे। कोलिनेस्टेज एंजाइम क्या कर रहा था, एसिटाइलकोलिन की हाइड्रोलिसिस करा रहा था। अब ये कोलिनेस्टेज एंजाइम इनहिबिट हो गया, एसिटाइलकोलिन की हाइड्रोलिसिस नहीं हो गया, एसिटाइलकोलिन का लेवल बढ़ जाएगा, इसलिए इनको इनडायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग कहा जाता है, है ना। तो इसमें जो क्लासिफिकेशन पढ़ते हो ना एंटीकोलिनेस्टेजेस का, तो इसमें रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल। तो रिवर्सिबल में कार्बामेट्स में फाइसोस्टिग्मीन आता है, नियोस्टिग्मीन, पाइडोस्टिग्मीन, एड्रोफोनियम, गैलेंटामिन, डोनिपिजिल, है ना, रिवास्टिग्मिन और एक्रिडिन में टैक्रिन, ये सारी ड्रग रिवर्सिबल में आते हैं। फिर इरिवर्सिबल में आते हैं आपके, है ना।
तो फाइसोस्टिग्मिन क्या है आपका, एक तो रिवर्सिबल में आता है, एंटीकोलिनेस्टेजेस होता है। ऑप्शन मेरे बच्चों बिल्कुल बढ़िया हो गया, ऑप्शन डी है ना। तो देखो कोलिनेस्टेज इनहिबिटर्स, इनको आप एंटीकोलिनेस्टेजेस भी बोलते हो। Chemical that prevent breakdown of neurotransmitter, acetylcholine के, अ, ब्रेकडाउन को प्रिवेंट कराता है। तो रिवर, इसमें जो कैटेगरी पढ़ते हो क्लासिफिकेशन में, तो रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल आते हैं। रिवर्सिबल में कार्बामेट्स मैंने आपको बताया, physostigmine, neostigmine, pyridostigmine, edrophonium, donepezil, galantamine, rivastigmine, acridine में टैक्रिन, है ना। इरिवर्सिबल में ऑर्गेनोफॉस्फेट्स आते हैं और कार्बामेट्स आते हैं। ऑर्गेनोफॉस्फेट्स में डिफ्लोज, इकोथाइफेट, प्राथियोन, मलाथियोन, डायजिनोन, टेबुन, सेनिसोमन, और आपका जो है कार्बामेट्स में कार्बराइल प्रोपोक्सर, है ना। नेक्स्ट है which of the following is plasma kinin, है ना। प्लाज्मा काइनिन में कौन सा आता है? देखो जब आप ऑटोकोइड्स पढ़ते हो कि भाई कौन से अमीन है, अमीन ऑटोकोइड्स जो होते हैं उसमें आपका हिस्टामिन आता है और सीरोटोनिन, ये तो अमीन ऑटोकोइड्स में आते हैं, है ना। फिर आप एक पढ़ते हो लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स आते हैं। लिपिड डिराइव ऑटोकोइड में एल पी एल पी आपने याद करा हुआ है। एल पी एल पी से क्या है, लिपिड डिराइव में prostaglandin, leukotrienes and platelet activating factors आते हैं। फिर आपके पेप्टाइड ऑटोकोइड्स आते हैं जिसमें आपका प्लाज्मा काइनिन आता है। प्लाज्मा काइनिन में ब्रैडिकाइनिन और कैलिडीन पढ़ते हो, तो कैलिडीन दिया हुआ है इसमें, और ब्रैडिकाइनिन भी होता है प्लाज्मा काइनिन में, लेकिन हमें तो ऑप्शन में कैलिडीन ही मिला है ना, तो ऑप्शन ए हो गया, ठीक है। अ, फिर आपके जो है रैनिन, ये हो गए अमीनो ऑटोकोइड्स में दोनों। फिर रैनिन लिखा हुआ है, रैनिन जो है भाई, रैनिन बहुत इंपॉर्टेंट है। किडनी में जेजी सेल्स होती है ना, वहाँ से रैनिन रिलीज होता है ना। आपने पढ़ा है RAAS system, renin angiotensin aldosterone system है ना, तो ये वही रैनिन है जो किडनी में जेजी सेल्स होती है। जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स जो होते हैं किडनी की, वहाँ से रैनिन रिलीज होता है, है ना। तो ऑप्शन जो है हमारा इसका तो ए हो गया। नेक्स्ट है which of the following is a plasma protein, protein derived chemical mediator of inflammation. Plasma protein derive पूछा है, साइटोकाइन, सीरोटोनिन, ब्रैडिकाइनिन या ग्लोब्यूलिन। तो प्लाज्मा प्रोटीन डिराइव में आपका जो मतलब कि जो पेप्टाइड ऑटोकॉइड में आपने पढ़े थे, अ, प्लाज्मा काइनिन में कैलिडीन और ब्रैडिकाइनिन, वो ये ऑप्शन सी ब्रैडिकाइनिन हो गया। नेक्स्ट है which of the following is mucolytic. तो आपका ये है ड्रग फॉर, अ, कफ वाली जो ड्रग्स है, है ना, उसमें आप पढ़ते हो एक्सपेक्टोरेंट्स होते हैं आपके, और आपके एंटीटसिव्स होते हैं, एंटीटसिव्स कफ सेंटर सप्रेसेंट्स होते हैं, है ना, और एक्सपेक्टोरेंट्स आते हैं, ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर्स आते हैं इसमें, और एक आपके होते हैं म्यूकोलिटिक्स। तो म्यूकोलिटिक्स में कौन कौन सी ड्रग आती है, चार ड्रग बताती हूँ कौन कौन सी बताओ इसमें, अ, ब्रोमहेक्सिन, अम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन, कार्बोसिस्टीन, है ना। तो ऑप्शन देखो एक बारी, गुइफेनासिन तो ब्रोंकल सिक्रेशन एनहेंसर्स में आता है, नोस्कैपिन एंटीटसिव्स में चला जाएगा, एफेड्रिन जैसे कि ब्रोंकोडायलेटर होता है ये, तो ये आंसर ऑप्शन डी ब्रोमहेक्सिन आता है म्यूकोलिटिक्स में, है ना। तो एक बार क्लासिफिकेशन देख लो, ड्रग फॉर कफ वाली का क्लासिफिकेशन है, तो इसमें फेरेंजियल डिमल्सेंट्स आते हैं, इसमें lozenges, cough drops, linctus containing syrups, glycerine, liquorice आ जाएगा। फिर इसमें एक्सपेक्टोरेंट्स हैं जिसमें ब्रोंकल सिक्रेशन एनहेंसर्स आते हैं, सोडियम और पोटाशियम सिट्रेट है, potassium iodide, guaifenesin, balsam of tolu, vasaka, ammonium chloride.
म्यूकोलिटिक्स में bromhexine, ambroxol, acetylcysteine, carbocisteine. Antitussives cough centre suppressants होते हैं। इसमें ओपियोइड में कोडिन, फोलकोडिन आता है। नॉन ओपियोइड्स में आप, आपका आता है नोस्कैपिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, क्लोफिडियानोल। एंटीहिस्टामिनिक्स में आपका क्लोरफेनिरामिन, डाइफेनहाइड्रामिन और प्रोमिथाजिन आता है। एडजुवेंट एंटीटसिव्स में ब्रोंकोडायलेटर्स आते हैं, साल्बुटामोल और टर्ब्यूटालिन टाइप, है ना। Next, respiratory drug having the mechanism of action associated with raising the threshold of cough center. Cough center के थ्रेशोल्ड को रेज कराती है ना, तो ये कौन से हैं? एंटीटसिव्स है, एक्सपेक्टोरेंट, डिमल्सेंट है, म्यूकोलिटिक्स है। तो ये हमारे एंटीटसिव्स होते हैं, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है which hypoglycemic agent work by increasing insulin sensitivity in the peripheral tissue में इंसुलिन की सेंसिटिविटी को इंक्रीज कराते हैं। तो मेटफॉर्मिन जो बाइगुआनाइड्स में आता है, एकार्बोज, मिग्लिटोल, वोग्लिबायोज, ये अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनहिबिटर की बात हो रही है, अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनहिबिटर में आते हैं। ग्लिपिजाइड, ग्लिक्लेजाइड, ग्लिमेपिराइड, ग्लाइब्यूराइड, ये आपके हैं sulphonyl urea second generation, second generation sulphonyl ureas में आते हैं। एक्सिनाटाइड दिया है। तो देखो भैया जो ये देखो हमारा ग्ली जो सल्फोनाइल यूरियाज होते हैं ये तो इंसुलिन का सिक्रेशन एनहेंस कराते हैं, है ना। तो इंसुलिन की सेंसिटिविटी को इंक्रीज कराएगा ना, वो आपके बाइगोनाइड्स कराते हैं, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। पेरिफेरल टिश्यू में इंसुलिन की सेंसिटिविटी को इंक्रीज कराते हैं, वो आपके बाइगोनाइड्स का काम है, ऑप्शन ए हो जाएगा metformin. Next, which of the following is not alpha glucosidase inhibitor नहीं है। तो सिंपल ओरल हाइपोग्लाइसेमिक्स के क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन है। तो अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनहिबिटर में एकार्बोज आता है, मिग्लिटोज मिग्लिटोल आता है, वोग्लिबायोज आता है। कौन सा नहीं आएगा? एकार्बोज, मिग्लिटोल, वोग्लिबायोज तो आएगा, बट रैपाग्लिनाइड नहीं आएगा। रैपाग्लिनाइड और नैटेग्लिनाइड किसमें आता है? मिग्लिटिनाइड, मिग्लिटिनाइड डेरिवेटिव्स में आता है रैपाग्लिनाइड और नैटेग्लिनाइड, है ना। तो ऑप्शन नोट पूछा था तो डी हो गया। नेक्स्ट है TGA is a regulatory body of the, है ना। तो टीजीए जो है ना वो आ, आ, कहाँ का रेगुलेटरी बॉडी है ये आप लोगों ने बताना है। ओके, तो देखो भैया इंडिया दिया है, तो देखो इंडिया जो है हमारा इंडिया, इंडिया का रेगुलेटरी बॉडी होता है सी डी एस सी ओ, है ना। ये आ, जो central drug standard control organisation जो होता है, है ना। और जो है आपका टीजीए, टीजीए जो है ये कहाँ का है? तो टीजीए का जो फुल फॉर्म होता है थेराप्यूटिक, क्या होता है? थेराप्यूटिक होता है, थेराप्यूटिक गुड्स एडमिनिस्ट्रेशन। क्या होता है? थेराप्यूटिक गुड्स एडमिनिस्ट्रेशन होता है। तो ये रेगुलेटरी बॉडी होता है ऑस्ट्रेलिया का, जो कि ऑप्शन बी में दिया है, है ना। बाकी यूएसए जो है यहाँ का एफडीए होता है, है ना, FDA food and drug administration. और थाईलैंड का होता है थाईलैंड एफडीए होता है, TFDA, Thailand food and drug administration. तो टीजीए रेगुलेटरी बॉडी हमारा ऑस्ट्रेलिया का है, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which of the following is not the reason of therapeutic incompatibility. भाई थेरेप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी का रीजन कौन सा नहीं है? ओके, तो देखो भैया ओवरडोज दिया है, कॉन्ट्रा इंडिकेशन या डिकम्पोजिशन या सिनर्जिज्म, है ना। तो देखो सिनर्जिज्म होता है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड ड्रग्स होते हैं वो भी होता है, ओवरडोज हो गया तो इन सबसे भी होता है। तो डिकम्पोजिशन जो है ये थेरेपेटिक इनकम्पैटिबिलिटी में नहीं आता। कॉन्ट्रा इंडिकेटेड ड्रग्स आ जाएंगी, सिनर्जिज, सिनर्जिस्टिक ड्रग, एंटागोनिस्टिक ड्रग हो गया, ओवरडोज, ये सारे थेरेपेटिक इनकम्पैटिबिलिटी में आते हैं, लेकिन डिकम्पोजिशन नहीं आता। Next according to Troy system one scruple is equal to, तो ट्रॉय सिस्टम जो होता है उसमें वन स्क्रपल किसके इक्वल होता है, seven thousand grains, twenty grains, four eighty grains या सिक्सटी ग्रेन्स होता है। तो भाई देखो इसमें वन स्क्रपल में ट्वेंटी ग्रेन्स होते हैं और अगर आपसे हाफ स्क्रपल कहेंगे तो टेन ग्रेन्स हो गए, है ना। तो ये ट्रॉय सिस्टम है जिसमें एक स्क्रपल में ट्वेंटी ग्रेन्स होते हैं। तो भाई ट्रॉय सिस्टम जो होता है आपका एपोथिकैरी सिस्टम को ही ट्रॉय, ट्रॉय सिस्टम कहते हो ना। एक तो आपका अवर्डोपॉय सिस्टम होता है और एक एपोथिकैरी सिस्टम होता है। एपोथिकैरी सिस्टम ट्रॉय सिस्टम होता है, इसमें एक स्क्रपल में ट्वेंटी ग्रेन होते हैं, एक ड्रैकम में सिक्सटी ग्रेन्स होते हैं और वन आउंस में four eighty grains, one pound में five seven six zero grains होते हैं। नेक्स्ट है in domestic measure one teaspoonful किसके इक्वल होता है, two point five M L, fifteen M L, ten M L, five M L, है ना। वन टी स्पून फुल में फाइव एम एल होता है, वन डेजर्ट स्पून फुल में एट एम एल होता है, वन टेबल स्पून फुल जो होता है उसमें फिफ्टीन एम एल होता है, वन फ्लूइड आउंस में थर्टी एम एल होता है, टू टेबल स्पून फुल, है ना। तो ऑप्शन डी हो गया। तो देखो वन टी स्पून फुल में फोर एम एल या फाइव, फोर या फाइव जो भी आपको ऑप्शन में मिलता है ना। फिर वन डेजर्ट स्पून फुल में eight M L, one table spoonful में fifteen M L, one fluid ounce में thirty M L, one wine glass full में sixty M L, one tea cup full में one twenty M L, one tumbler full में two forty M L. Next है filling capacity of an empty capsule size two, है ना। कैप्सूल के साइज उनकी कैपेसिटी इंपॉर्टेंट होती है। तो टू नंबर का आप पढ़ते हो ट्रिपल जीरो, उसके बाद double zero zero one two three four five, है ना। ये आपका लार्जेस्ट है, फाइव वाला स्मॉलेस्ट होता है, है ना। तो आपका जो है एम एल में कैपेसिटी पूछी है और टू वाले की पूछी है। ओके, तो देखो इसको ऑप्शन देख लो, इसका जो आंसर है ऑप्शन ए हो जाएगा point four zero M L होगा, जो कैप्सूल नंबर टू है इसकी कैपेसिटी। ओके, नेक्स्ट है what is the English meaning of Latin term cibose. Cibose का मतलब जैसे आप पढ़ते हो पोस्ट साइबोज, एंटी साइबोज, है ना। तो साइबोज का मतलब क्या है, to be taken powder food या पोल्टाइज, तो फूड होता है। साइबोज का मतलब क्या होता है, फूड, ऑप्शन सी, है ना। पोस्ट साइबोज मतलब कि आफ्टर फूड, आफ्टर मील, और anti cibose before meal, inter cibose between meal. Capiendus to be taken, pulvis powder, cataplasma poultice होता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, dash is the national regulatory authority of India for conducting clinical trials. तो नेशनल रेगुलेटरी अथॉरिटी हमारा इंडिया का हमारा रेगुलेटरी अथॉरिटी, मैंने आपको क्या बताया था अभी, क्या बताया था, सी डी एस सी ओ बताया था ना, तो वही है। तो ये होता है कंडक्ट, क्लिनिकल, क्लिनिकल ट्रायल्स को कंडक्ट करने के लिए भी हमारा सी डी एस सी ओ ही रिस्पॉन्सिबल है, है ना। तो ऑप्शन ए हो, ए हो गया C D S C O. Okay, तो एफ डी ए टी, अभी टी जी ए मैंने आपको ऑस्ट्रेलिया का बताया है ना, और एफ डी ए बताया हमारा यू एस ए का, और आपका टी ये थाईलैंड एफ डी ए थाईलैंड का है ना, तो ऑप्शन ए हो गया C D S C O. Next, which of the following test is used for detection of glycosides? Glycosides के लिए कौन सा टेस्ट है? बेनेडिक्ट टेस्ट है, बोन ट्रैगर टेस्ट है, हैगर्स रिएजेंट टेस्ट है, ग्लूकोज टॉलरेंस है ना। तो आपका जो बोन ट्रैगर टेस्ट पढ़ते हो भाई है ना, ग्लाइकोसाइड्स में जो भी आपके एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स होते हैं, सेना, अलो, रुबाब, कैस्कारा, ये सब आपके होते हैं एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स, उनके लिए हमारा बोन ट्रैगर टेस्ट आता है। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है बायोलॉजिकल नेम ऑफ मुलेठी। मुलेठी मतलब कि आपका लिकोरिस की बात हो रही है, लिकोरिस, लिकोरिस सोर्स क्या होता है? ग्लिसराइजा ग्लाब्रा और लेग्यूमिनोसी फैमिली होती है। तो आपसे पूछा क्या बायोलॉजिकल नेम, वही पूछा आपसे, सोर्स ही पूछा है ना, तो ग्लिसराइजा देख लो भाई, ऑप्शन ग्लाब्रा होगा, ऑप्शन सी। फैमिली आपको पता ही है लेग्यूमिनोसी होती है हमारे लिकोरिस की, है ना, ने, मतलब कि मुलेठी। नेक्स्ट है modified Borntrager test positive for. तो मॉडिफाइड बोन ट्रैगर, देखिए बोन ट्रैगर टेस्ट एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स के लिए होता है, मॉडिफाइड बोन ट्रैगर टेस्ट जो होता है ये आपके सी ग्लाइकोसाइड्स के लिए होता है। तो सेना अलो, देखिए विनका तो आपका इंडोल अल्कलॉइड्स में चला गया है ना, तो आप इसमें अलो जो है ना, इसमें सीड ग्लाइकोसाइड्स प्रेजेंट होते हैं, तो अलो के लिए मॉडिफाइड बोन ट्रैगर टेस्ट हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है primrose leaves is an adulterant of, है ना, तो डिजिटालिस के अडल्ट्रेंट आप लोगों ने पढ़े हैं, है ना, प्राइमरोज लीव्स होता है, कॉम्फ्लाई, कॉम्फ्राई लीव्स होता है, तो वही है ये। तो प्राइमरोज लीव्स अडल्ट्रेंट किसका है? हाइसाइमस का है, विनका, नीम, डिजिटालिस। तो हमारा जो कार्डियक ग्लाइकोसाइड का डिजिटालिस होता है, डिजिटालिस परप्यूरस स्क्रोफुलेरेसी फैमिली वाला डिजिटालिस का अडल्ट्रेंट पढ़ते हो, प्राइमरोज लीव्स होता है, कॉम्फ्राई लीव्स भी होता है, वर्बेस्कम थाप्सस भी होता है। नहीं sir, which of the following is a plant growth regulator? Plant की ग्रोथ को रेगुलेट करते हैं प्लांट हार्मोन्स, फाइटो हार्मोन्स जिनको बोलते हो, उनकी बात हो रही है। कौन सा प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है? एनाबेसिन, जिबरलिन, खैलिन या जेंटिसिन? तो इनमें से आपको जिबरलिन ही दिख रहा है, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid, ethylene, ये पांच पढ़ते हो ना, तो ये हमारा ऑप्शन बी हो गया, जिबरलिन दिया है इसमें आपको, है ना। नेक्स्ट है ring present in niacin. Niacin जो होता है हमारा विटामिन बी थ्री जो नाइसिन होता है, है ना, नाइसिन है निकोटिनिक एसिड, और इसकी अमाइड फॉर्म निकोटिनमाइड होती है, है ना। तो रिंग कौन सी प्रेजेंट है भाई इसमें ना आपकी पायरिडीन रिंग प्रेजेंट होती है, जिसमें कि एक हेटेरो एटम प्रेजेंट होता है आपका नाइट्रोजन, ये आपकी होती है पायरिडीन रिंग। कौन सी रिंग है? पायरिडीन रिंग है, पायरिडीन, पायरिडीन रिंग प्रेजेंट होती है आपके नाइसिन में, है ना। तो नाइसिन है निकोटिनिक एसिड, तो ये तो आपकी पायरिडीन रिंग होती है, है ना। और इसमें जब यहाँ पर सी ओ ओ एच लग जाएगा तो ये निकोटिनिक एसिड बन जाएगा। निकोटिनमाइड इसकी अमाइड फॉर्म बना दो C O N S two, ये निकोटिनमाइड बन जाएगा, है ना। तो इसमें भाई आपका आंसर देख लो, ऑप्शन मेरे हिसाब से कहाँ दे रखा है, ऑप्शन ए में दे रखा है पायरिडीन रिंग, है ना, तो ऑप्शन ए सही हो गया। ओके, फ्यूरान रिंग तो फाइव मेंबर्ड रिंग है जिसमें oxygen as a hetero atom present होता है। पांच मेंबर्ड रिंग जिसमें ऑक्सीजन होगा वो आपका हो जाएगा क्या, फ्यूरान। जैसे कि फ्यूरान रिंग आपका, जैसे कि रेनिटिडीन है ना, रेनिटिडीन में फ्यूरान रिंग है, जो H two receptor antagonist ranitidine है उसमें फ्यूरान रिंग होता है, ओके, और आपका फ्यूरोसिमाइड में भी होता है, है ना, प्यूरिन दिया है, बाकी पायराजीन, तो आंसर हो गया ऑप्शन ए। जैसे रेसिप्रोकल ऑफ वेवलेंथ, भाई वेवलेंथ होता है, इसको लैम्डा से डिनोट करते हो ना, वेवलेंथ का ऐसा यूनिट आपका मीटर होता है, ठीक है। तो रेसिप्रोकल ऑफ वेवलेंथ, वेवलेंथ का रेसिप्रोकल क्या होता है वो बताना है भाई। वेवलेंथ जो होता है ना भाई, वेवलेंथ होता है आपका दो क्रस्ट या दो ट्रफ के बीच का डिस्टेंस है ना, ये दो क्रस्ट है इनके बीच का डिस्टेंस ले लो, या फिर लैम्डा है ये, या फिर दो ट्रफ के बीच का डिस्टेंस, ये आपका वेवलेंथ होता है, है ना। वेव नंबर क्या होता है भाई, एक सेंटीमीटर जो मतलब मान लीजिए आपका एक सेंटीमीटर एरिया, इसमें से कितनी वेव्स पास होंगी, इसको वेव नंबर कहते हैं, है ना। तो देखो भैया इसमें जो है आपका रेसिप्रोकल कर दो वेवलेंथ का, वो वेव नंबर निकल के आ जाएगा, है ना। रेसिप्रोकल ऑफ वेवलेंथ हमारा वेव नंबर होता है, है ना। ऑप्शन ए हो गया wave number is the reciprocal of wavelength, ठीक है, समझ आ गया मेरे हिसाब से आपको option A. Next sir synonym for Indian Indian squill, squill है इंडियन स्क्वील, है ना, उसकी बात हो रही है। तो एरो पॉइजन है, सी अनियन, लिकोरिस रूट या यैम, है ना। तो आपका सी अनियन जंगली प्याज होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए स्क्वील के बारे में लिखा है, स्क्वील का सिनोनिम, जो स्क्वील को अर्जीनिया बोलते हैं, तो जो सिनोनिम है जंगली प्याज है, सी अनियन सिला भी होता है। बायोलॉजिकल सोर्स में आपका जो इंडियन स्क्वील है इसका सोर्स क्या है, Argynnia consist of dried slice of the bulb of Argynnia indica. Indian squill Argynnia indica Liliaceae family और यूरोपियन स्क्वील होते हैं अर्जीनिया मैरिटिमा फैमिली, वही लिलिएसी हो जाएगी। और स्क्वील में जो है कैल्शियम ऑक्सलेट के एसिकुलर रेफाइड्स प्रेजेंट होते हैं, raphides of calcium oxalate are present in squill. Scillaren A और सिलैरिन बी भी प्रेजेंट होते हैं स्क्वील में। स्क्वील आपके कार्डियोग्लाइकोसाइड्स में आते हैं, कार्डियोटोनिक होती है स्क्वील। जैसे हैमर मिल का प्रिंसिपल आप लोगों से पूछा है, कटिंग तो कटर मिल में होता है, इम्पैक्ट डिसइंटीग्रेटर में होता है इम्पैक्ट, है ना, और हैमर मिल में भी तो इम्पैक्ट ही होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा, है ना। बाकी कंप्रेशन और एट्रिशन दिया, आंसर इज ऑप्शन बी। तो एक बार मिल के बारे में पढ़ लो भाई। देखो कटर मिल में का प्रिंसिपल क्या है, कटिंग है। इसका product size twenty to eighty mesh होता है। किसके लिए यूज़ करोगे, fibrous crude animal and vegetable drugs के लिए यूज़ करेंगे, और नहीं यूज़ करेंगे फ्राइबल मटेरियल्स के लिए। रोलर मिल का प्रिंसिपल कंप्रेशन होता है, इसका product size twenty to two hundred mesh होता है। रोलर मिल को यूज़ करोगे सॉफ्ट मटेरियल के लिए, and roller mill is not use for abrasive materials. Hammer mill का प्रिंसिपल है impact, product size four to three twenty five mesh होता है। Hammer mill is used for almost all drug and hammer mill is not use for abrasive materials. Disintegrator का प्रिंसिपल भी इम्पैक्ट होता है, प्रोडक्ट साइज आपका जो है ट्वेंटी टू एट्टी मैश होता है। Almost all drug include very hard drug के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हो डिसइंटीग्रेटर को, और not used for soft and sticky material के लिए। Ball mill and fluid energy mill दोनों का प्रिंसिपल इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है। बॉल मिल का product size twenty to thirty twenty to two hundred mesh होता है, और फ्लूइड एनर्जी मिल में प्रोडक्ट साइज माइक्रोन में होता है, ध्यान रखना वन टू थर्टी माइक्रोन होता है।
बॉल मिल को ब्रिटल ड्रग्स के लिए यूज़ करोगे, सॉफ्ट मटेरियल के लिए यूज़ नहीं करोगे। फ्लूइड एनर्जी मिल को moderately hard and friable materials के लिए यूज़ करेंगे, सॉफ्ट एंड स्टिकी मटेरियल्स के लिए यूज़ नहीं करेंगे। एज एनर्जी मिल में क्रशिंग एंड शेयरिंग होता है, ट्वेंटी टू एटी मैश का प्रोडक्ट साइज आता है। ऑलमोस्ट ऑल ड्रग के लिए यूज़ करोगे एज एनर्जी मिल को, स्टिकी मटेरियल्स के लिए यूज़ नहीं करोगे, ठीक है। नेक्स्ट है which one of the following is not a radiation obtained from radioactive materials. Radioactive compound से जो रेडिएशन ऑब्टेन होती है उनमें से कौन सी नहीं है भाई? बीटा होती है, एप्सिलॉन नहीं होती, गामा अल्फा भी होती है, ऑप्शन बी। एप्सिलॉन कोई रेडिएशन नहीं होती, अल्फा बीटा गामा रेडिएशन होती है ना, ठीक है। नेक्स्ट है एराकिडोनिक एसिड कंटेंट। तो एराकिडोनिक एसिड में कितने कार्बन होते हैं आप लोगों ने बताना है, है ना। मतलब कि अनसैचुरेटेड, अ, जो ये जो एराकिडोनिक एसिड है हमारा अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में आता है, इसमें डबल बॉन्ड है, चार डबल बॉन्ड होते हैं इसमें, है ना। तो इसमें कितने कार्बन, इसमें ना आंसर देखो भाई option A twenty carbon containing, uh, compound होता है, मतलब कि, अ, जो फैटी एसिड है तो इसमें ट्वेंटी कार्बन एराकिडोनिक एसिड में, याद रखना कितने कार्बन है एराकिडोनिक एसिड में ट्वेंटी। बाकी एटीन कार्बन वाला जो होता है वो कौन सा होता है, स्टीयरिक एसिड होता है। और सिक्सटीन कार्बन किस में होते हैं, पामिटिक एसिड में होते हैं, है ना। और, अ, फिफ्टीन कार्बन के तो होते ही नहीं इसमें ना, या फिर फोर्टीन होते हैं जैसे कि मिरिस्टिक एसिड में, लॉरिक एसिड में ट्वेल्व होते हैं, ठीक है। तो एराकिडोनिक एसिड में ट्वेंटी कार्बन होते हैं, ध्यान रखना, ओके। और इसमें चार डबल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है।
हमारा which of the following category is correct according to biopharmaceutics classification system. तो बीसीएस जो सिस्टम होता है तो इसका फुल फॉर्म भी हम लोगों से पूछा जा सकता है एग्जाम में, बीसीएस बायोफार्मास्यूटिक्स क्लासिफिकेशन सिस्टम है ना। तो इसमें, अ, class one, class two, class three, class four में आप ड्रग्स पढ़ते हो। भाई क्लास वन में क्या पढ़ते हो, हाई सॉल्युबिलिटी होती है, हाई परमेबिलिटी होती है, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। क्लास वन में दोनों हाई होती है, solubility as well as permeability. Class two में सॉल्युबिलिटी लो होती है, परमेबिलिटी हाई होती है। क्लास थ्री जो होता है उसमें आपका ऑपोजिट होगा, आ, जो है सॉल्युबिलिटी हाई होगी, परमेबिलिटी लो होगी, लेकिन इसमें लिखा हुआ है लो सॉल्युबिलिटी और लो परमेबिलिटी, ये क्लास फोर की बात होती है, काट दो। क्लास फोर में हाई लिखा हुआ दोनों, लेकिन क्लास फोर में दोनों लो होती है। देखो क्लास वन में दोनों high solubility and permeability high class one में, क्लास फोर में दोनों लो, ऐसे याद हो गई। क्लास टू का याद रखो भाई, सॉल्युबिलिटी लो होगी तो परमेबिल-, परमेबिलिटी हाई हो जाएगी, और क्लास थ्री में ऑपोजिट कर दो। मतलब कि इसको याद करना बहुत डिफिकल्ट नहीं है। बट क्वेश्चन क्या है भाई, है ना, कौन सा करेक्ट है? तो आप तो दो ऑप्शन पे आ गए, इतना आपको नॉलेज था तो आप दो ऑप्शन पे आ गए भाई, आपने ऑप्शन थ्री और फोर को एलिमिनेट कर दिया, लेकिन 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 ऑप्शन वन और टू में दिया, दिया है। देखो ये हाई सॉल्युबिलिटी हाई परमेबिलिटी से ऑप्शन वन आपका जो है सही है, क्लास वन है, और लो सॉल्युबिलिटी हाई परमेबिलिटी से क्लास टू सही है, लेकिन आंसर तो कोई एक ही है। आगे और पढ़ो, क्लास वन में कह रहा है जनरली मॉडरेटली एब्जॉर्ब कंपाउंड्स होते हैं। जनरली इसमें मॉडरेटली एब्जॉर्ब कंपाउंड कैसे होंगे, जब सॉल्युबिलिटी हाई है, परमेबिलिटी हाई है, तो ये मॉडरेटली नहीं, इनका तो एब्जॉर्प्शन काफ़ी अच्छा होगा ना,
तो ये ना फर्स्ट वाली बात गलत लिखी हुई है, मॉडरेटली एब्जॉर्ब कंपाउंड नहीं आते क्लास वन में। बाकी क्लास टू के बारे में लिखा है exhibit dissolution rate limiting absorption, क्योंकि इनकी सोल्युबिलिटी कम है तो इनमें रेट लिमिटिंग फैक्टर डिसोल्यूशन होगा, तो ये सही लिखा हुआ है भाई ऑप्शन बी वाला, है ना। तो आपके चारों ऑप्शन में ना आपका राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी हो गया, क्योंकि आपने ना करेक्ट स्टेटमेंट बताना था कि बीसीएस के बारे में करेक्ट कौन सा है, तो ऑप्शन बी मेरे हिसाब से मेरे बच्चों को क्लियर हो चुका है। तो एक बार पढ़ लो इसके बारे में, इतना तो आपको पता भी क्या हाई होगा क्या लो होगा ना। थोड़ा सा एक्स्ट्रा पॉइंट और देखो, देखो बायोफार्मास्यूटिकल क्लासिफिकेशन सिस्टम में क्या करते हैं, it is a system to differentiate drug on the basis of their solubility and permeability के बेसिस पे डिफरेंशिएट किया जाता है ड्रग्स को। तो ये भी क्वेश्चन पूछ लिया एग्जाम में कि बीसीएस में जो आप drugs class one, class two, class three बोलते हो तो ये किस पे बेस्ड है, किसके अकॉर्डिंग आप लोग जो है class one, class two, class three, class four बोलते हो, तो सॉल्युबिलिटी और परमेबिलिटी है ना। तो क्लास वन जो है उसमें क्या होता है, दोनों हाई, मैंने आपको बताया solubility as well as permeability high होगी क्लास वन के लिए, है ना। तो एग्जाम्पल भी कई बार एग्जाम में देखो आ जाता है, तो एग्जाम्पल भी आपको पता होने चाहिए। मेटोप्रोलोल हो गया, पैरासीटामोल हो गया, बस्पिरोन हो गया, ketorolac, chlorpheniramine, these are class one drugs, है ना। तो कह रहे हैं these compounds as well as absorbed and their absorption rate is usually higher. ये इनका ये कह रहे हैं वेल एब्जॉर्प्शन होता है इनका, इनका एब्जॉर्प्शन रेट हाई होता है एक्सक्रीशन रेट से, है ना। तो इनमें काफ़ी अच्छा एब्जॉर्प्शन होता है क्लास वन में। क्लास टू में देखो मैंने बताया था सोल्युबिलिटी लो होगी, परमेबिलिटी हाई होगी, है ना। तो इसकी एग्जाम्पल देख लो भाई, ग्लिबेनक्लेमाइड हो गया, बाइकैल्यूटामाइड हो गया, एजिटीमाइब हो गया, एसिक्लोफिनैक हो गया, अमोक्सिसिलिन हो गया, एमाइलोराइड हो गया, एसिक्लोवीर हो गया। तो इसमें क्लास टू में डिसोल्यूशन रेट लिमिटेड एब्जॉर्प्शन होता है, क्योंकि इनकी सोल्युबिलिटी लो होती है बच्चों, इसलिए इसमें क्या होता है डिसोल्यूशन रेट लिमिटिंग एब्जॉर्प्शन होता है। क्लास थ्री में क्या करना है, आपने सोल्युबिलिटी हाई कर दोगे, परमेबिलिटी लो कर दोगे। इसके एग्जाम्पल्स में सिमेटिडीन, एटोरवास्टैटिन, एमियोडेरोन, एजिथ्रोमाइसिन आ जाएगा। इसमें परमेबिलिटी लिमिटेड एब्जॉर्प्शन होता है, क्योंकि इनकी परमेबिलिटी लो है, तो क्या होगा, परमेबिलिटी लिमिटेड एब्जॉर्प्शन होता है क्लास थ्री में। ओके, क्लास फोर में तो दोनों ही लो है, है ना, solubility as well as permeability दोनों लो होते हैं। एग्जाम्पल में बाइफोनाजोल लिखा हुआ है, दो कंपाउंड्स है, इनकी क्या पुअर बायो अवेलेबिलिटी होती है, इनकी बायो अवेलेबिलिटी क्या होती है, पुअर होती है। Usually they are not well absorb नहीं होते और the intestinal mucosa and high variability is expected, है ना, क्योंकि इनका तो दोनों ही लो है, आ, जो है आपका सोल्युबिलिटी भी लो है, परमेबिलिटी भी लो है। तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से क्लियर है। नेक्स्ट है match the class and the alkaloid given below. तो आपने आपको ना एल्कलॉइड दी है, उनकी क्लास दी हुई है, तो आपने ना मैच करना है, है ना। तो देखो ट्रोपेन एल्कलॉइड्स में आपको भाई देखो इसमें से कौन सी ड्रग होगी। ट्रोपेन अल्कलॉइड्स में बेलाडोना, धतूरा, स्ट्रामोनियम, हायोसाइमस, डुबोइस, ये सब पढ़ते हो। तो इसमें ना केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट दिया है आपको, है ना। देखो रिजर्पिन दिया है, तो रिजर्पिन आपको पता है रोवोल्फिया का रिजर्पिन है, तो आपको पता है ये हमारा रोवोल्फिया तो इंडोल अल्कलॉइड है, तो रिजर्पिन में तो इंडोल रिंग होगा, है ना। स्कोपोलामिन आपका ये ट्रोपेन अल्कलॉइड्स में आ जाएगा, है ना। और कोडीन किस में आ जाएगा, कोडीन इसमें देखो ये फिनंथ्रीन में आ जाएगा, सिनकोनिन क्विनोलिन में आ जाएगा, है ना। तो आप पहले देखो, आपने देखा था रिजर्पिन इंडोल में, तो पी का मतलब कि इंडोल टू, मतलब टू का पी कौन से ऑप्शन में, देखो अगर आपको पता था रिजर्पिन इंडोल अल्कलॉइड है तो आपका आंसर तो निकल के आ गया टू का पी, जो कि ऑप्शन बी में मेरे बच्चों मिला है, बिल्कुल सही हो गया ना। तो देखो इतना मतलब कि जो इस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं ना वो देखने में डिफिकल्ट लगते हैं, क्योंकि क्वेश्चन बहुत बड़ा होता है, बच्चा तो उसको देख के घबरा जाएगा और उसमें उसी घबराहट में हम आ, क्या करते हैं क्वेश्चन गलत कर देते हैं। हमें आता है क्योंकि बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन होते हैं ये, इस टाइप के क्वेश्चन सबसे ईजी होते हैं, बट वो देखने में बड़े होते हैं और सबसे ईजी होते हैं, है ना। अगर आपको एक ऑप्शन आता है तो आपका आंसर निकल जाएगा, अदरवाइज दो ऑप्शन से तो आंसर हंड्रेड परसेंट निकलता है, है ना। देखो आपको अगर आपको पता था रिजर्पिन इंडोल अल्कलॉइड से तो आपका आंसर निकल के आ गया। बाकी ये बिल्कुल इतना आ, हमें पता ही है ट्रोपेन अल्कलॉइड में स्कोपोलामिन आ जाएगा, क्विनोलिन में सिनकोनिन आ जाएगा, सिनकोनिन जो सिनकोना का सिनकोनिन है ना, सिनकोना और कैम्प्टोथिका मैंने आपको बता रखा है क्विनोलिन अल्कलॉइड्स में आती है, कोडीन, मॉर्फिन, कोडीन, थिबेन, ये हमारे फिनेंथ्रीन अल्कलॉइड, जो ओपियम जो होता है, ओपियम जो आइसोक्विनोलिन अल्कलॉइड में पढ़ते हो ओपियम, ओपियम में दो टाइप के अल्कलॉइड होते हैं, एक तो फिनेंथ्रीन होता है, बेंजाइल बेंजाइल आइसोक्विनोलिन होता है। फिनेंथ्रीन में मॉर्फिन, कोडीन, थिबेन आता है, बेंजाइल आइसोक्विनोलिन्स में आपका जैसे कि नोस्कैपिन आता है, पापावरिन, पापावरिन जो स्मूथ मसल रिलैक्सेंट होता है, वैसोडाइलेटर भी होता है ना, तो वो भी ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से क्लियर हो चुका है बच्चों को, तो इसका ऑप्शन बी हो गया। ओके, नेक्स्ट है एम ऑफ फार्माकोविजिलेंस। भाई फार्माकोविजिलेंस जो होता है ना, जिसमें आप क्या पढ़ते हो भाई, एडवर्स ड्रग रिएक्शंस, फार्माकोविजिलेंस में क्या होता है मेनली, जो एडवर्स ड्रग रिएक्शंस होते हैं उनको डिटेक्ट करना होता है, असेस करना होता है उनको, है ना। उसके लिए मतलब एडवर्स ड्रग रिएक्शंस के उसमें पढ़ते हो आप भाई, डिटेक्शन, असेसमेंट, प्रिवेंशन, है ना, ये सब एडवर्स ड्रग रिएक्शंस का। तो कह रहे इसका एम क्या है फार्माकोविजिलेंस का, कह रहे early detection of unknown adverse reaction and interaction, बिल्कुल सही है कि भाई जो एडवर्स रिएक्शन है, इंटरेक्शन है, उसका अर्ली डिटेक्शन हो, ये भी सही है। फिर कह रहे detection of increase in frequency of adverse reaction, adverse reaction जो है उसकी फ्रीक्वेंसी में क्या इंक्रीज है उसको डिटेक्ट करना। फिर क्या provide information to health care professionals and patients, कह रहे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करे हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को, पेशेंट्स को, to optimize safe and effective use of medicine. तो देखो ये भी सही लग रहा है, तो इसका ना आंसर तो मेरे हिसाब से ऑप्शन डी होना चाहिए बच्चों, क्योंकि सारी बातें सही लिखी हुई है, ऑप्शन डी है ना।
तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आईपीएस नेम पूछा आपसे पैरासीटामोल का, तो भाई देखो आपको ना कुछ कुछ ड्रग्स हैं इंपॉर्टेंट होती है, उनका स्ट्रक्चर थोड़ा माइंड में होना चाहिए। अगर आपका स्ट्रक्चर माइंड में होता है ड्रग का तो आईपीएसी नेम बनाना बिल्कुल ईजी होता है, क्योंकि आपको चार ऑप्शंस मिलते हैं, है ना, तो उसमें एलिमिनेशन मेथड से भी आप आंसर बना सकते हो, है ना। तो सबसे पहले तो आपको पैरासीटामोल जो पैरा अमीनोफिनोल डेरिवेटिव है ना, पैरा अमीनोफिनोल मतलब कि फिनोल डेरिवेटिव, तो आपका जो है ये आ, इसमें पैरा अमीनो फिनोल, अगर ये यहाँ पर ओ एच ये फिनोल बना दोगे, है ना, ठीक है, तो यहाँ पर पैरा अमीनो, यहाँ पर अमीनो ग्रुप है, ठीक है, तो अमीनो तो सिंपल अगर एन एच टू लिख दोगे तो पैरा अमीनो फिनोल हो जाएगा, लेकिन ये पैरा अमीनो फिनोल डेरिवेटिव है। यहाँ पर अमीनो ग्रुप का जो है यहाँ पर कुछ जो सब्सटीट्यूशन होता है, मतलब N H C O C H three ये होता है आपका पैरासीटामोल, है ना। तो पैरा पोजीशन पे ही है, मतलब कि फोर पोजीशन पे होगा जो भी होगा, है ना, तो सब में ही फोर दिया हुआ है। तो देखो इसमें इनको इन्होंने इस तरीके से नाम लिखा एन, मतलब कि देखो ये एन, एन नंबर पे आपका फोर हाइड्रोक्सी फिनाइल इन्होंने इस तरीके से बनाया है, है ना, फोर हाइड्रोक्सी फिनाइल है। अब ऑप्शंस देखो आपका सिर्फ इससे ही निकल आएगा। देखो एन फोर हाइड्रोक्सी एसिटाइल है, नहीं एसिटाइल नहीं है हमारा फिनाइल है, काट दो option. N four phenyl four पे तो हाइड्रोक्सी है, काट दो। एन फोर हाइड्रोक्सी फिनाइल, हाँ ये सही लग रहा है। फिर इसमें क्या एन फोर हाइड्रोक्सी फिनाइल ये भी सही लग रहा है। अब देखो इसमें दो बार फिनाइल लिख दिया, N four hydroxy phenyl phenyl, दो फिनाइल दिख रहे हैं आपको, बिल्कुल नहीं दिख रहे, काट दो ऑप्शन। निकल के आया कि नहीं आया ऑप्शन डी। इस टाइप के क्वेश्चन एलिमिनेशन मेथड से निकलेंगे आपका, अगर आपको थोड़ा सा मतलब कि हल्का सा भी स्ट्रक्चर माइंड में होता है तो ठीक है। एन फोर हाइड्रोक्सी फिनाइल तो क्या होता है ये एन नंबर पे फोर हाइड्रोक्सी फिनाइल एसिटामाइड, ये ना इसको ना एसिटामाइड बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी मेरे हिसाब से बच्चों को समझ आ गया। जैसे which of the following sterilization method is using powders, भाई पाउडर्स के स्टरलाइजेशन के लिए कौन सा मेथड यूज करोगे ये आप लोगों ने बताना है। देखो पाउडर्स के लिए जैसे कि पूछ लेंगे टेलकम पाउडर के लिए कौन सा स्टरलाइजेशन मेथड यूज करोगे, है ना, तो पाउडर्स के लिए, ऑयल्स के लिए और आपके जो है तो ग्लास वेयर्स के लिए, मेटल वेयर्स के लिए, है ना, इन सब के लिए आपका जो है एक ही मेथड यूज होता है, कौन सा, ड्राई हीट स्टेरिलाइजेशन। ऑप्शन देख लो तो ऑप्शन डी में आपको दिया है ड्राई हीट स्टेरिलाइजेशन, जिसमें कि हॉट एयर ओवन यूज होता है। मॉइस्ट हीट स्टेरिलाइजेशन में ऑटोक्लेव यूज होते हैं, और ऑटोक्लेव जो है ये आपके सर्जिकल ड्रेसिंग्स के लिए मेनली जो है मॉइस्ट हीट यूज किया जाता है। सर्जिकल ड्रेसिंग्स के लिए हम ड्राई हीट यूज नहीं कर सकते, ओके। बाकी रेडिएशन स्टेरिलाइजेशन है, फिल्टरेशन है, फिल्ट्रेशन मैकेनिकल मेथड में आ जाता है। फिल्ट्रेशन स्टेरिलाइजेशन जो होता है, स्टेरिलाइजेशन के जो डिफरेंट डिफरेंट केमिकल, फिजिकल, मैकेनिकल मेथड है, तो मैकेनिकल में ये फिल्टरेशन आ जाता है। ओके, तो इसका ऑप्शन डी हो गया। नेक्स्ट स्टीयरिक एसिड कंटेन, तो देखो भाई स्टीयरिक एसिड जो हमारा किस में आता है, सैचुरेटेड फैटी एसिड में आता है, है ना, सैचुरेटेड में आता है क्योंकि अनसैचुरेटेड में डबल बॉन्ड होते हैं, है ना, सैचुरेटेड में डबल बॉन्ड नहीं होते, है ना। तो सैचुरेटेड में मतलब कि हमारा स्टीयरिक एसिड आता है, तो कितने डबल बॉन्ड है भाई, ट्वेंटी तो हमारे एराकिडोनिक एसिड में थे, तो इसमें एटीन होते हैं, मतलब कि कार्बन एटम है, सॉरी, है ना, कितने कार्बन है, डबल बॉन्ड तो प्रेजेंट ही नहीं है ना इसमें, हमारा जो सैचुरेटेड होते हैं इनमें, है ना। तो ये ट्वेंटी कार्बन वाला तो एराकिडोनिक एसिड है जो अनसैचुरेटेड में आता है, उसमें चार डबल बॉन्ड होते हैं। तो ये एटीन कार्बन वाला स्टीयरिक एसिड में एटीन कार्बन होते हैं, और सिक्सटीन कार्बन वाला मैंने आपको क्या बताया था, सिक्सटीन कार्बन वाला याद करो पामिटिक एसिड बताया था, क्या बताया था, सिक्सटीन कार्बन वाला पामिटिक एसिड, है ना, और फिफ्टीन नहीं होते, बाकी फोर्टीन कार्बन वाला होता है मिरिस्टिक एसिड होता है, और ट्वेल्व वाला लोरिक एसिड होता है ना, ठीक है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया, eighteen carbon atom. Next, which of the following is an example of pharmacological classification of drug based on their ability to lower blood pressure and relax blood vessels, है ना। कह रहे हैं कौन सा which of the following, कौन सा एग्जाम्पल है pharmacological classification of drug based on their, मतलब ये ड्रग क्या करा रही है, बीपी लो करा रही है, ब्लड प्रेशर कम करा रही है और ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करा रही है। तो एंटीबायोटिक करेगी, एंटीपायरेटिक करेगी, एनाल्जेसिक करेगी या एंटी हाइपरटेंसिव, कौन सी करेंगी भाई? बीपी कम कराएंगी, कौन सी ड्रग हमारी एंटी हाइपरटेंसिव, बिल्कुल सिंपल ऑप्शन फोर। नहीं sir, in clinical pharmacy term H M R is best referred for. H M R का आपने फुल फॉर्म बताना है, health medication review, home medication review, health meditation. देखिए मेडिटेशन नहीं होता, मेडिकेशन है ना भाई, जैसे um, जैसे पॉलीफार्मेसी में पढ़ते हो भाई, आ, बहुत सारी ड्रग एक साथ पाँच छः सात ड्रग दी जाती है क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट डिजीज़ होती है तो, है ना। तो उसमें क्या करते हैं कि होम मतलब कि जो भी मेडिसिन ली जा रही है ना घर पर, तो उनका रिव्यू, है ना, तो ये होम होता है बच्चा, होम, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, होम मेडिकेशन रिव्यू आता है। ओके, नेक्स्ट है कैप्टोप्रिल एग्जर्ट एक्शन बाय। भाई कैप्टोप्रिल क्या है, हमारा एसी इनहिबिटर आता है, बिल्कुल आता है। कैप्टोप्रिल क्या है, एसी इनहिबिटर होता है, है ना। एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर में प्रिल वाले ड्रग आते हैं, एसी इनहिबिटर होता है, है ना। तो इतना तो आप पता है, तो आंसर निकल के नहीं आया भाई। एस एसी इनहिबिटर एंजाइम आपको मतलब एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम आपको पता होना चाहिए कौन से स्टेप पे काम करता है। भाई देखो आप जब रास सिस्टम पढ़ते हो ना, सबसे पहले तो आपका रेनिन क्या करता है, एंजियोटेंसिनोजन से एंजियोटेंसिन वन बनाता है, एंजियोटेंसिन वन से एंजियोटेंसिन टू बनता है। तो यहाँ पर तो रेनिन ने काम करा है ना, तो रेनिन तो क्या करेगा, एंजियोटेंसिनोजन से एंजियोटेंसिन वन बनाएगा, एंजियोटेंसिन वन से एंजियोटेंसिन टू बनाने का काम हमारा ए सी ई का होता है।
एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम, इसको इनिबिट करा दिया, ठीक है, तो एंजियोटेंसिन वन से टू नहीं बन रहा, inhibit the conversion of angiotensin one to angiotensin two. अब देखो इनिबिट द रेनिन रिलीज, तो वो तो डायरेक्ट रेनिन इनिबिटर होता है, किरेन वाले ड्रग एलिस्किरेन टाइप है ना। Inhibit conversion of angiotensin one to two तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है। इनिबिट कन्वर्जन ऑफ एंजियोटेंसिन टू से वन का कन्वर्जन इनिबिट नहीं करते, काट दो डी को, सी को। इनिबिट कन्वर्जन ऑफ एंजियोटेंसिनोजन से एंजियोटेंसिन वन, तो ये डायरेक्ट रेनिन इनिबिटर कर देंगे। तो आंसर क्या निकल के आया बच्चों, देख लो अच्छे से, अभी क्या निकल के आया, option B, inhibit conversion of angiotensin one to angiotensin two, जो कि एंजियोटेंसिन टू क्या होता है, पोटेंट वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर होता है, है ना। नेक्स्ट है ड्रग एडिक्शन। भाई ड्रग एडिक्शन है, है ना, मतलब कि एडिक्ट है, किसी भी तरीके से ड्रग लेनी लेनी है, कुछ भी करो, है ना, लेकिन मतलब कि ड्रग तो लेनी ही है, क्योंकि वो क्या है, एडिक्शन है ड्रग का। तो देखो compulsive drug use, regular use of drug, irregular या taking high dose of drug, नहीं, ये होता है कंपल्सिव ड्रग यूज, भाई कंपल्स, कंपल्शन है भाई, लेनी लेनी है, चाहे पैसे हो ना हो, कुछ हो, मतलब ड्रग तो चाहिए ही चाहिए, कैसे भी लो, है ना। कंपल्सिव यूज ऑफ ड्रग आता है ड्रग एडिक्शन में। नेक्स्ट है which of the following lipid is commonly known as bad cholesterol. देखो भाई एक तो गुड कोलेस्ट्रॉल होता है जिसमें आपका एचडीएल आता है, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, एक आपका बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, तो बैड कोलेस्ट्रॉल जो होता है ना, बैड कोलेस्ट्रॉल, उसमें आपका एलडीएल आता है, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन आता है। क्या आता है, एलडीएल। तो ऑप्शंस देख लो, तो ऑप्शन वन में ही आपको एलडीएल दिया है, this is low density lipoprotein, this is bad cholesterol, HDL is good cholesterol, है ना, बाकी प्लेटलेट्स हैं, चाइलोमाइक्रोन है, तो आंसर ऑप्शन ए हो गया। मतलब which statement is not true about generic and brand name. देखिए जेनरिक और ब्रांड नेम के बारे में स्टेटमेंट लिखे हुए कौन सा ट्रू नहीं है, नॉट ट्रू बच्चों पूछा है आप लोगों से। जेनरिक नेम और ब्रांड नेम के बारे में नॉट ट्रू गलत है। Both have same dose strength, इनका डोज स्ट्रेंथ, इनका डोज, इनका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, इनका बायो अवेलेबिलिटी, इनका सब कुछ सेम होता है। देखो कह रहे हैं सेम डोज स्ट्रेंथ बिल्कुल सही है, बोथ हैव सिमिलर बायोअवेलेबिलिटी बिल्कुल होती है, both have similar inactive ingredient, बच्चों इनमें इनएक्टिव इंग्रेडिएंट सेम नहीं होते, नॉट ट्रू में बोथ हैव सिमिलर, इनमें ना इनएक्टिव इंग्रेडिएंट सिमिलर नहीं होते, है ना। बाकी both have similar route of administration ये भी सही है, है ना। तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा नॉट ट्रू, नॉट ट्रू में ऑप्शन सी वाला गलत लिखा हुआ है, बाकी तीनों ऑप्शन सही है। तो सिमिलैरिटी जेनरिक और ब्रांड में क्या होती है, जेनरिक नेम और ब्रांड नेम में सिमिलैरिटी क्या है भाई, इनका एक्टिव इंग्रेडिएंट सेम होता है, इनका डोजेस फॉर्म सेम होता है, इनका ये क्वालिटी परफॉर्मेंस है, क्वालिटी लिखा हुआ है, क्वाल-, क्वालिटी है ना, परफॉर्मेंस सेम होता है, इनका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन सेम है, इनका बायोअवेलेबिलिटी सेम होता है। डिफरेंस कहाँ होता है बच्चों, इनका डिफरेंट इनएक्टिव इंग्रेडिएंट होते हैं। जेनरिक ड्रग चीपर होती है, सस्ती होती है ब्रांड नेम ब्रांडेड ड्रग से, है ना, और इनका शेप साइज कलर्स वगैरह भी डिफरेंट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is not a type of laxative which are the drug that promote the evacuation of bowel and use in constipation. इनमें से कौन सा लैक्सेटिव नहीं है? नॉट ध्यान से पढ़ लिया करो, इसी टाइप से क्वेश्चंस कंफ्यूज करते हैं आपको एग्जाम में, क्योंकि आप नॉट एक्सेप्ट उनको देख नहीं पाते, है ना। तो नॉट को अच्छे से देखो, not type of laxative, laxative का टाइप नहीं है। लोपिरामाइड कहाँ पढ़ते हो, लैक्सेटिव थोड़ी ना, एंटी मोटिलिटी ड्रग में आते हैं लोपिरामाइड तो। बाकी डोक्यूसेट्स है ना, लैक्टोलोजी आपके लैक्सेटिव्स में आते हैं, तो ऑप्शन तो वन हो गया लोपिरामाइड, एंटी मोटिलिटी ड्रग होती है ना। नेक्स्ट है antibiotic that inhibit cell wall synthesis, cell wall पे एक्ट करेगी। कौन कौन सी एंटीबायोटिक बताती हूँ मैं आपको, कौन कौन सी, पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन है ना, पेनिसिलिन हो गया, सिफेलोस्पोरिन हो गए, ये हमारे क्या होता है सेल वॉल पे एक्ट करते हैं। बैसिट्रासिन हो गया, वेनकोमाइसिन हो गया, साइक्लोसिरिन हो गया, ये सारी ड्रग सेल वॉल पे एक्ट करती हैं। ऑप्शन में क्या मिला, सिफिरॉक्सिम जो कि आपका एक सिफेलोस्पोरिन है, इरिथ्रोमाइसिन जो कि मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक में आता है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करेगा, काट दो ऑप्शन, मतलब कि एक्सेप्ट में ऑप्शन बी ही आ गया। बाकी वैनकोमाइसिन सेल वॉल पे एक्ट करेगा और आपका बेंजाइल पेनिसिलिन तो है ही, पेनिसिलिन सेल वॉल पे एक्ट करेगा। आंसर ऑप्शन बी समझ आ चुका होगा। नेक्स्ट है anti microbial action of penicillin is due to its effect on. Penicillin कहाँ पर एक्ट करता है, किस पर एक्ट करेगा, अभी तो बताया, पेनिसिलिन सेल वॉल पे एक्ट करेगा, है ना, सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन्स और आपका जो है वैनकोमाइसिन, बैसिट्रासिन और साइक्लोसिरिन। तो पेनिसिलिन जो है क्या कराएगा, सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट कराएगा, ऑप्शन ए। ओके, बाकी प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराएंगे हमारी टेट्रासाइक्लिन हो गया, क्लोरमफेनिकोल हो गया, है ना, ये प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है। हमारे एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक हो गई, मैक्रोलाइड्स हो गई, ये सारे क्या प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराते हैं। Next, which drug help reduce gastric acid secretion? Gastric acid का सिक्रेशन कम कराएंगी। भाई जब आप ड्रग फॉर पेप्टिक अल्सर पढ़ते हो तो उसमें एक तो ड्रग आती है जो क्या करती है, एसिड को न्यूट्रलाइज करा देगी, जो आपके न्यूट्रलाइज कराती है, उसमें तो आपके एंटासिड्स आते हैं जो वीक बेस होते हैं ना, क्योंकि वो एसिड को न्यूट्रलाइज कराते हैं। एक आपके ड्रग होती है जो एसिड का सिक्रेशन कम करा देती है, है ना। तो उसमें आपकी जैसे ऑप्शन देखो, क्लैरिथ्रोमाइसिन, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, सिमेटिडीन, सुक्रालफेट। तो आपका सिमेटिडीन ऑप्शन थ्री है। सिमेटिडीन क्या होता है हमारा, एच टू ब्लॉकर होता है, एच टू रिसेप्टर ब्लॉकर होता है, तो ये गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशन को कम कराएगा। एक और बात सिमेटिडीन के बारे में, एंजाइम इनहिबिटर होता है सिमेटिडीन, जाइनकोमास्टिया कोज करा देता है सिमेटिडीन, है ना। और सिमेटिडीन में इमिडाजोल रिंग होता है, ये सारी बातें याद रखना। सिमेटिडीन में कौन सा रिंग प्रेजेंट है, इमिडाजोल रिंग प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये सिमेटिडीन क्या करेगा, गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशन को कम कराएगा, है ना, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है arsenic is categorised in dash under poison act 1919। जो पॉइजन एक्ट है 1919 का है, आपको पता है, है ना, एक्ट और उनके ईयर तो बिल्कुल टिप्स पे याद होने चाहिए ना। तो आर्सेनिक जो है वो कौन से ना लिस्ट ए और लिस्ट बी पॉइजन की ना दो लिस्ट है, एक तो लिस्ट ए एक लिस्ट बी है जो आप पॉइजन एक्ट पढ़ोगे। तो आर्सेनिक किस में है, लिस्ट ए में या लिस्ट बी में या फिर दोनों में या फिर किसी में भी नहीं है, बता दो, ऑप्शन देख लो। तो भाई आर्सेनिक ना लिस्ट ए में आता है, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा, आर्सेनिक क्या पॉइजन है, लिस्ट ए में आता है। ओके, नेक्स्ट है Parkinsonism is a common neurological movement disorder. Both levodopa and carbidopa are used. Carbidopa is used because, देखिए लीवोडोपा और कार्बिडोपा देते हैं दोनों साथ में, तो कह रहे कार्बिडोपा क्यों देते हो भाई? मैंने बहुत बार समझाया हुआ आपको, लीवोडोपा जो होता है, लीवोडोपा का पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा, डोपामिन बन जाएगा। भाई लीवोडोपा का डिकार्बोक्सिलेशन तो डोपामिन बनता है, और डोपामिन ही हमें चाहिए होता है। हमारी पार्किंसंस में डोपामिन कम हो जाता है, है ना, डोपामिन और एसिटाइलकोलिन का इम्बैलेंस हो जाता है, डोपामिन कम हो जाता है, है ना, ठीक है। तो ऐसी ड्रग दोगे जो डोपामिन, मतलब डोपामिन का लेवल बढ़ाए, है ना, तो डोपामिन को दे नहीं सकते क्योंकि डोपामिन ट्रिपल बी को क्रॉस नहीं कर पाता, इस डोपामिन को तो दे ही नहीं सकते। तो भाई डोपामिन फैसिलिटेटर दिए जाते हैं, डोपामिनर्जिक एगोनिस्ट देते हो पार्किंसन डिजीज में, डोपामिन के प्रिकर्सर है ये लीवोडोपा जो देते हो, तो इसलिए क्या करते हो, लीवोडोपा के साथ में कार्बिडोपा देते हो। कार्बिडोपा क्या है, पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है, पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन को इनहिबिट करेगा बच्चों, ये पेरिफेरी में, ना कि ब्रेन में एंटर नहीं करेगा ये, ये सिर्फ पेरिफेरी में ही डिकार्बोक्सिलेशन को इनहिबिट करेगा, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लीवोडोपा ट्रिपल बी को क्रॉस करके ब्रेन में चला जाए, ब्रेन में जाकर उसका डिकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा, डोपामिन बन जाएगा, जो कि आपको पार्किंसंस डिजीज में चाहिए था। तो साथ में क्यों दिया, पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन को इनहिबिट करने के लिए पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर में कार्बिडोपा बेंसिराजाइड आप लोग पढ़ते हो। अभी देखो ऑप्शन है ना, it inhibit L aromatic amino acid decarboxylase को ही तो इनहिबिट कराता है ऑप्शन ए। बाकी ट्रिपल बी को तो क्रॉस नहीं करेगा ये, हटा दो, है ना, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं करता। फिर कह रहा है इनहिबिट माओ ए या माओ बी, तो दोनों इनमें से किसी को भी इनहिबिट नहीं करेगा, है ना। माओ बी इनहिबिटर में सिलिजिलिन आता है आपका, और RIMA reverse inhibitor of MAO A जो एंटी डिप्रेसेंट्स में पढ़ते हो, मोक्लोइमाइड एंड क्लोरगाइलिन पढ़ते हो, है कि नहीं? तो आंसर मेरे हिसाब से ऑप्शन ए क्लियर है बच्चों को। Next, which of the following anti seizure drug is also effective in treating trigeminal neuralgia? Trigeminal neuralgia की ट्रीटमेंट में कौन सा एंटी सीजर ड्रग दोगे ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया के लिए? प्रिमिडोन जो डीऑक्सीबार्बिचुरेट में आता है, है ना, बॉडी में जाके फिनोबार्बिटोन में कन्वर्ट होता है प्रिमिडोन। टोपिरामेट है, कार्बामाजिपिन है, लोमाट्रिगिन है। तो ये ना कार्बामाजिपिन जो होता है यही आपका ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया के लिए ड्रग ऑफ चॉइस होता है। नेक्स्ट है complete blood count measures the level of which blood component. देखो भाई ये कंप्लीट ब्लड काउंट होता है ना, तो ये क्या मेजर करता है, ये ना सारी की सारी ब्लड की आपकी जो ब्लड सेल्स होती है, आरबीसी हो गई, हमारी डब्ल्यूबीसी हो गई, हमारी प्लेटलेट्स हो गई, हमारा हीमोग्लोबिन होता है, हिमाटोक्रिट, इन सबको मेजर करते हैं। कंप्लीट, देखो कंप्लीट ब्लड काउंट नाम से पता लग रहा है, है ना, तो किसे मेजर करेगा, measure the level of which blood component. तो ग्लूकोज एंड कोलेस्ट्रॉल तो नहीं आएगा इसमें, एंजाइम्स, हार्मोन्स, इलेक्ट्रोलाइट्स, एंटीबॉडी नहीं, इसमें ऑप्शन बी करो बच्चों, हीमोग्लोबिन एंड हिमाटोक्रिट, बाकी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स भी आती हैं इसमें। ओके, नेक्स्ट है in medical prescription H S stands for ora somni, important Latin term है ओरा, ओरा सोमनी, एट बेड टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, एट बेड टाइम कहाँ लिखा हुआ है? ऑप्शन ए में, है ना, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है inadequate spreading of film coating solution on tablet before drying. Inadequate spreading हो जाती है फिल्म कोटिंग सॉल्यूशंस की टैबलेट के ऊपर, इनएडिक्वेट स्प्रेडिंग हो जाएगी ड्राइंग से पहले, है ना। कौन सा ये ना कोटिंग के डिफेक्ट पढ़ते हो वहां से क्वेश्चन है। स्टिकिंग, पिकिंग, ऑरेंज पील या क्रैकिंग, तो ना ये ऑरेंज पील इफेक्ट में आता है, ऑप्शन सी हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट है dash are inert substance that are added along with medicaments to prepare granules. Granules prepare करने के लिए ना मेडिकामेंट के साथ में ना जो इनर्ट सब्सटेंस ऐड करते हो उन्हें क्या कहते हो? एक्सिपिएंट्स कहोगे, coating material, sweetening agent, active ingredient. तो इन्हें कहेंगे हम एक्सिपिएंट्स यूज करेंगे इसके लिए टर्म, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है capsules are available both as dash capsules and dash capsules. बिल्कुल सिंपल है भाई, आपको पता है हार्ड जेलेटिन कैप्सूल्स होते हैं हमारे, सॉफ्ट जेलेटिन होते हैं, तो देख लो कौन से ऑप्शन में hard gelatin capsules and soft gelatin capsules, option D. Next है by which bond amino acid join together. तो बता रखा है आपको अमीनो एसिड, देखिए प्रोटीन जो होते हैं हमारे, प्रोटीन्स किससे मिलके बने होते हैं? अमीनो एसिड से मिलके बने होते हैं, है ना। Proteins are the polymer of amino acid. Proteins की मोनोमर यूनिट क्या है? अमीनो एसिड्स होती है, है ना। तो ये आपका पेप्टाइड बॉन्ड होता है, सी ओ एन एच बॉन्ड जो होता है ये, है ना, इसको अमाइड बॉन्ड भी कहते हो, अमाइड बॉन्ड बोल दो या पेप्टाइड बॉन्ड बोल दो, है ना। तो आप देखो डायपोल डायपोल आयनिक हाइड्रोजन या अमाइड, अमाइड बॉन्ड होता है ऑप्शन डी, या पेप्टाइड बॉन्ड भी कहते हैं इसको। जैसे nucleotides are building block of nucleic acid. भाई देखो जैसे कि आपके प्रोटीन्स अमीनो एसिड से मिलके बने हैं, ऐसे हमारे न्यूक्लिक एसिड डीएनए आरएनए जो होते हैं वो न्यूक्लियोटाइड से मिलके बने होते हैं, है ना। आ, क्या है, जैसे DNA deoxy ribonucleic acid, RNA ribonucleic acid, तो ये हमारे न्यूक्लियोटाइड से मिलके बने होते हैं, है ना। तो मतलब कि nucleotides are the monomer unit of nucleic acid भी कह सकते हो, building block of nucleic acid है, ये बात बिल्कुल सही है। फिर each nucleotide is a composite molecule formed by, तो एक न्यूक्लियोटाइड में क्या क्या होता है ये बताना है। देखो base sugar phosphate, base sugar O H, sugar phosphate none, तो क्या होता है ऑप्शन ए, बेस होता है, कोई भी नाइट्रोजनस बेस है, जैसे कि आपका प्यूरिन बेस, पिरिमिडिन बेस पढ़ते हो, प्यूरिन में एडेनिन ग्वानिन आता है, पिरिमिडिन में साइटोसिन थाइमिन यूरेसिल पढ़ते हो ना, तो कोई भी मतलब नाइट्रोजनस बेस होता है प्लस शुगर होता है प्लस फॉस्फेट होता है, आपका न्यूक्लियोटाइड में तीनों होते हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, शुगर आपका पेंटोज शुगर होता है, डीएनए में जो है डीऑक्सी शुगर होता है, है ना, आर एम आर एन ए में राइबोज होता है, डीएनए में डीऑक्सी राइबोज होता है। ओके, पेंटोज शुगर होता है ये। ओके, नेक्स्ट देखो शुगर प्रेजेंट इन न्यूक्लियो, वही पूछ लिया न्यूक्लियोटाइड में कौन सा शुगर, अभी मैंने मैं आपको बता रही थी, क्या बता रही थी, शुगर कौन सा होता है, राइबोज शुगर होता है, है ना। अगर ये आरएनए है तो आपका राइबोज है, अगर ये डीएनए है तो ये क्या है, डीऑक्सी राइबोज।
है ना। और ये क्या है, राइबोज एक टाइप का आपका पेंटोज शुगर होता है। किसमें आता है, पेंटोज शुगर में आपका राइबोज आता है। तो शुगर कौन सा है आपका, पेंटोज है। अभी ऑप्शन में कैसे पूछा है भाई, ओलिगोसैकेराइड है, मोनोसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड, डाइसैकेराइड। तो क्या है भाई, पेंटोज पाँच कार्बन वाला क्या है, मोनोसैकेराइड ही तो है, है ना। मोनोसैकेराइड्स होते हैं, उसमें ट्रायोज, टेट्रोज, पेंटोज, हेक्सोज पढ़ते हो। तीन कार्बन वाले ट्रायोज होते हैं, चार कार्बन वाले टेट्रोज, पाँच वाले पेंटोज, छह वाले हेक्सोज। तो पेंटोज एक टाइप का मोनोसैकेराइड है, ऑप्शन बी हो जाएगा, राइट। जैसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स क्या होते हैं भाई, पोटाशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, या पोटाशियम डाइक्रोमेट है, बोथ है नन। भाई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ना दोनों आते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा बोथ। ओके, दोनों ही क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के एग्जाम्पल लिखे हुए हैं। वैसे among these unsaturated fatty acid, इनमें से अनसैचुरेटेड फैटी एसिड कौन, मतलब कि डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। अनसैचुरेशन का मतलब क्या होता है, डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। तो देखो oleic acid, lauric, palmitic, stearic. तो मैंने आपको बताया था स्टीयरिक तो सैचुरेटेड में आता है, है ना, जिसमें एटीन कार्बन थे, है ना। पामिटिक भी सैचुरेटेड में आता है, पामिटिक में सिक्सटीन कार्बन थे। लोरिक भी सैचुरेटेड में आता है, लोरिक में ट्वेल्व कार्बन होते हैं। तो आपका ना ये ऑप्शन ए ओलिक एसिड होता है जो अनसैचुरेटेड में आता है और इसमें जो है वन डबल बॉन्ड प्रेजेंट होता है। ओके, नेक्स्ट है natural alkaloid use in the treatment of gout. Gout के लिए जो यूज करोगे नेचुरल अल्कलॉइड कौन सा है, सिनकोनिन, कॉल्चिसिन, रिजर्पिन, एमिटिन। सिनकोनिन तो सिनकोना में प्रेजेंट है, है ना। एमिटिन जो आपका आईपीकैक में प्रेजेंट है, रिजर्पिन आपका रोवोल्फिया में प्रेजेंट है, है ना। तो कोल्चिसिन जो कोल्चिकम में होता है, अमीनो एल्कलॉइड में कोल्चिकम आता है, कोल्चिकम ऑटुमनेल लिलियसी फैमिली होती है, इसमें कोल्चिसिन प्रेजेंट है जो एक्यूट गाउट के लिए यूज किया जाता है, एक्यूट गाउट के लिए। क्रोनिक गाउट के लिए एलोप्यूरिनॉल पढ़ते हो, ज़ैंथिन ऑक्सीडेज एंजाइम को इनहिबिट कराता है जो, वो क्रोनिक गाउट के लिए यूज करते हो ना। और उसमें यूरिकोसयूरिक ड्रग भी होती है क्रोनिक गाउट में, जो यूरिक एसिड के एक्सक्रीशन को एनहांस कराती है, है ना, प्रोबेनेसिड सल्फिन पायराजोन, ये एक्यूट गाउट में यूज किया जाता है। ऑप्शन बी हो जाएगा कॉल्चिसिन। जैसे एप्रोटिक सॉल्वेंट्स क्या होते हैं भाई, एप्रोटिक जो होते हैं ना तो एसिडिक होते हैं ना बेसिक होते। एप्रोटिक सॉल्वेंट्स क्या होते हैं, ना तो एसिडिक ना ही बेसिक, है ना। तो benzene, sulphuric acid, acetic acid, none, है ना। तो इसमें ना बेंजीन है आपका एप्रोटिक, ऑप्शन ए हो जाएगा बेंजीन। नेक्स्ट है रिडक्शन केमिकल रिएक्शन। भाई केमिकल रिएक्शन में रिडक्शन का मतलब क्या होता है ये आपने बताना है। एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, भाई हाइड्रोजन ऐड हो गया तो सही है, रिडक्शन हो गया। अगर कह रहे रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, अब ऑक्सीजन रिमूवल हो तो भी आपका रिडक्शन ही है। एक्सेप्टेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन तो ये भी रिडक्शन है, सारी ही रिडक्शन है, ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। नेक्स्ट है dash issue the licence to blood bank. Blood bank को लाइसेंस कौन इशू करेगा? State drug controller, government analyst, pharmacist and none. तो देखिए जो स्टेट ड्रग कंट्रोलर होते हैं वो ब्लड बैंक के लिए लाइसेंस इशू करते हैं। नेक्स्ट है nutrient antioxidant present in berries. Berries में कौन सा न्यूट्रिएंट एंटीऑक्सीडेंट प्रेजेंट है? Alpha lipoic acid, catechic acid, ellagic aspartic acid. तो इसमें ना इलाजिक एसिड होता है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी, इलाजिक एसिड। नेक्स्ट है which act primary objective is to make sure that essential drugs available to all at a reasonable price. मतलब कौन से एक्ट का ऑब्जेक्टिव होता है, क्या है ऑब्जेक्टिव?
To make sure that कह रहे essential drugs are available to all at a reasonable price पे सभी को अवेलेबल होने चाहिए इसेंशियल ड्रग्स। कौन से एक्ट का ऑब्जेक्टिव है ये? कह रहे DPCO, drug drug price control order, drug and cosmetic act, pharmacy act, none. तो हमारे डीपीसीओ का होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा, ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर। जैसे valeranone is the active constituent present in cinchona, jatamansi, myrobalan, kalmegh. तो वैलेरानोन जो होता है ना, ये हमारा जटमंसी, ऑप्शन बी जटमंसी में प्रेजेंट होता है वैलेरानोन। ओके, नेक्स्ट है नॉन एक्वस सोलवेंट, आप लोगों ने बताना non aqueous solvent. Non aqueous मतलब कि इनमें ना वाटर नहीं होता, नॉन एक्वस मतलब कि, तो नॉन एक्वस सोलवेंट कौन सा है? बेंजीन है, टोल्यून है, पायरिडीन है, ये सारे ही हैं। तो देखो सारे ही नॉन एक्वस के एग्जांपल्स लिखे हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। बेंजीन, टोल्यून, पायरिडीन सारे क्या नॉन एक्वस सोलवेंट्स हैं। जैसे मिर कंटेन, मिर किसमें आता है? गम है, एल्कलॉइड है, प्रोटीन है, ग्लाइकोसाइड है। तो मिर जो होता है ये ग्लाइकोसाइड्स में आता है। ओलियोगम रेजिन्स में मैं आप गूगल मिर एसाफोटिडा तीन ड्रग बताती हूँ। तो मिर जो है इसमें ओलियोगम रेजिन्स प्रेजेंट है, है ना। तो ऑप्शन ए हो गया, गम में आ जाएगा मिर। नेक्स्ट है senna belongs to family being, बिल्कुल सिंपल, सेना की फैमिली आप लोगों से पूछी हुई है, है ना, लेगुमिनोसी, बर्सिरेसी, रैमनेसी, स्क्रोफ्लोरेसी। तो सेना की फैमिली लेगुमिनोसी होती है, स्क्रोफ्लोरेसी फैमिली आपकी डिजिटालिस की होती है, है ना। नेक्स्ट है identify one of the saturated fatty acid. तो सैचुरेटेड फैटी एसिड कौन सा है, मतलब कि सैचुरेशन मतलब कि जिसमें कि डबल बॉन्ड करेक्टर नहीं है, है ना। तो सैचुरेटेड कौन सा है, linoleic acid, arachidonic acid, oleic acid या प्रोपियोनिक। तो प्रोपियोनिक आता है जो सैचुरेटेड में आता है, बाकी लिनोलिक, अरेकिडोनिक, ओलिक एसिड ये आपके अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में आते हैं। ओलिक एसिड में एक डबल बॉन्ड होता है, लिनोलिक में दो होते हैं, लिनोलिनिक होता है उसमें तीन होते हैं, अरेकिडोनिक एसिड में चार डबल बॉन्ड होते हैं। ओके, नेक्स्ट लुनार कोस्टिक क्या होता है भाई, ये एक सिनोनिम लिखा हुआ है जो आपके जो inorganic chemistry में जो कंपाउंड्स पढ़ते हो ना, उनके जो सिनोनिम से लिखे हुए हैं ये, है ना। तो लुनार कोस्टिक किसका सिनोनिम है ये बताना है आप लोगों ने। Silver nitrate A G N O three, है ना। ब्लीचिंग पाउडर जो होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, है ना, C A O C L two. तो ऑक्सीडोल ये एच टू ओ टू का होता है, H two O two hydrogen peroxide का। तो लुनार कोस्टिक किसका है, ये ऑप्शन ए सिल्वर नाइट्रेट का होता है। ओके, नेक्स्ट है रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट क्या है भाई, एरोमेटिक स्पिरिट ऑफ अमोनिया है, अमोनियम कार्बोनेट है, कार्बन डाइऑक्साइड है या ओल। तो रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट कौन सा है भाई, तीनों ही ड्रग रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट लिखी हुई है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी हो गया ओल। ये सारे क्या रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट, रेस्पिरेशन को स्टिमुलेट करेंगे ना, रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट, एनालेप्टिक्स भी जिन्हें बोला जाता है। Which of the following is true about broad spectrum antibiotic? भाई ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक के बाद में बारे में कौन सी बात सही है? कह रहे these antibiotic inhibit the growth of wide range of microorganism. Broad spectrum है तो वाइड रेंज ऑफ माइक्रोऑर्गेनिज्म को इनहिबिट करेगी, बिल्कुल सही बात है। जैसे कि आपकी टेट्रासाइक्लिन और क्लोरामफेनिकॉल के बारे में बात बताती हूँ, जब मैं आपको कहती हूँ ब्रॉड स्पेक्ट्रम होती है, बैक्टीरियोस्टैटिक होती है, हमेशा ये बात बताती हूँ, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करती है, टेट्रासाइक्लिन थर्टी एस राइबोसोम से बाइंड होती है और क्लोरामफेनिकॉल फिफ्टी एस से, है ना। तो wide range of micro organism को इनहिबिट कराते हैं, बिल्कुल सही बात है।
एग्जाम्पल्स में टेट्रासाइक्लिन, क्लोरमफेनिकोल है, क्लोरमफेनिकोल आते हैं। This antibiotic are effective mainly against a single species of microorganisms, इधर ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव। नहीं नहीं, ये तो नैरो होती है, ये डेफिनेशन नैरो के बारे में लिखी हुई है, है ना, ये नैरो, नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है। तो हमारा ऑप्शन डी देखो, बोथ ए एंड बी, दोनों ए और बी दोनों सही है, तो आंसर ऑप्शन डी हो गया, बोथ ए एंड बी। जैसा alveoli is a functional unit of, तो एल्वियोली जो हमारे लंग्स में होती है, है ना, अच्छा बता ही दिया मैंने, है ना, किडनी, लीवर, हार्ट, तो लंग्स जो होते हैं ना, लंग्स की फंक्शनल यूनिट एल्वियोली होती है। मेन गैसेस एक्सचेंज जो होता है ना लंग्स में, वो एल्वियोली में ही होता है। Next, heart is covered by membrane called epidermis, dermis, epicardium, pericardium. जो हार्ट की जो कवरिंग होती है, मतलब कि मेम्ब्रेन है, दैट इज पेरिकार्डियम, है ना, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है deglutition is a term. Deglutition का मतलब होता है स्वेलोइंग। डिग्लूटेशन का मतलब क्या होता है? स्वेलोइंग, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है फंक्शन ऑफ किडनी। भाई लंग्स की तो आपने एल्वियोली पढ़ी फंक्शनल यूनिट, तो किडनी की क्या होती है? नेफ्रॉन होती है, है ना। कितनी क्या होती है, मतलब कि लगभग वन मिलियन नेफ्रॉन होती है एक किडनी में, दो में कितने हो गए? दो मिलियन हो गया ना, तो बहुत सारे नेफ्रॉन्स होते हैं किडनी में। तो फंक्शनल यूनिट ऑफ किडनी क्या है? ऑप्शन सी नेफ्रॉन होते हैं। नेक्स्ट है which hormone is responsible for stimulating uterine, uterus को कॉन्ट्रैक्ट कराएगा, कह रहे हैं स्टिमुलेट कराएगा uterine contractions during child birth and milk ejection during breast feeding के दौरान मिल्क को इजेक्ट कराएगा, मिल्क इजेक्शन के लिए कह रहे हैं। और, अ, यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन के लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है भाई? ऑक्सीटोसिन, एस्ट्रोजन, प्रोलैक्टिन, प्रोजेस्टेरोन। तो ये हमारा ऑक्सीटोसिन होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा ऑक्सीटोसिन। यूटेराइन, यूटेरस को तो कॉन्ट्रैक्ट कराएगा चाइल्ड बर्थ के दौरान, और क्या करेगा? मिल्क इजेक्शन कराता है, लव हार्मोन भी बोलते हैं ऑक्सीटोसिन को। ऑप्शन वन हो जाएगा। Next dash is the inferior part of brain stem का इंफीरियर पार्ट क्या होता है? सेरिब्रम, सेरिबेलम, ग्रे मैटर या मेडुला ओब्लोंगाटा, है ना। ब्रेन स्टेम जो होता है उसका इंफीरियर पार्ट जो होता है हमारा मेडुला होता है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है न्यूक्लियस वाज फर्स्ट डिस्कवर्ड, तो न्यूक्लियस की डिस्कवरी किसने की? रॉबर्ट हुक, हुक है, स्ट्रासबर्गर, रॉबर्ट ब्राउन, नन। तो रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की डिस्कवरी करी और सेल की डिस्कवरी रॉबर्ट हुक ने करी थी, है ना। ऑप्शन सी सही हो गया ना।
स्ट्रक्चर तो इनमें से ना ये आपको टिश्यूज दिए हुए हैं, तो कह रहे कौन सा ना फ्लैट होता है, कौन सा टिश्यू में फ्लैट मतलब कि सेल्स होती है, स्क्वैमस टिश्यू में, कुबॉइडल में, ट्रांजिशनल में, कॉल्यूमनार में, है ना। तो ये ना आपका जो स्क्वैमस जो ये ना एपिथेलियल टिश्यू के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हैं, तो जो आपका, अ, जो, अ, स्क्वैमस जो एपिथेलियम, एपिथेलियल होता है ना, तो उसमें ना फ्लैट सेल्स होती है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा स्क्वैमस टिश्यू। नेक्स्ट है drug price control order came in फो इफेक्ट होना, तो ये आपकी बात हो रही है drug price control order DPCO की बात हो रही है। तो drug price control order DPCO came in effect on, तो फर्स्ट मई 2013, टेंथ मई 2013, फिफ्टींथ मई 2013 या ट्वेंटियथ मई 2013, है ना। तो कई बार ना एग्जैक्ट डेट भी हम लोगों से पूछ ली जाती है, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन सी फिफ्टींथ मई 2013, है ना, क्योंकि 2013 तो सभी को याद होता है, लेकिन जो एग्जैक्ट डेट होती है वो हम याद नहीं करते, तो कई बार एग्जाम में इस टाइप से क्वेश्चन बन जाता है ना।
नेक्स्ट है what is the primary role of Food and Drug Administration the United State. United State की जो आपकी जो रेगुलेटरी बॉडी है एफडीए, जो फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, तो उसका प्राइमरी रोल पूछा है। Drug manufacturing, drug prescription, drug marketing and drug regulations and safety, है ना। तो प्राइमरी रोल जो है एफडीए का वो बताना है। तो देखिए drug manufacturing, drug prescription, drug marketing नहीं होता, क्या होता है ड्रग का regulations and safety, option D. Next है India is known for its production of generic medicine, what is the primary advantage of generic drugs, है ना। तो जो जेनरिक ड्रग्स होती है उनका प्राइमरी एडवांटेज बताना है क्या है। क्या they are typically more expensive than brand name drug, तो जेनरिक तो चीपर होती है, एक्सपेंसिव तो होती नहीं। They are not suitable to regulatory approval, they are more affordable alternative to brand name drug. तो ना मोर अफोर्डेबल है ना, चीपर है तो अफोर्डेबल हो गई, ये ऑप्शन सी हो जाएगा। बाकी they have shorter shelf life, ऐसा कुछ नहीं होता, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है dash is a rare genetic disease due to the deficiency of a peroxisomal, peroxisomal phytanoyl coenzyme A hydroxylase, है ना। तो ये डेफिशिएंसी डिजीज के बारे में क्वेश्चन है। जेलवेगर सिंड्रोम है, रैफ्सम डिजीज है, गोचर डिजीज है, कार्निटिन डेफिशिएंसी। तो ये होता है आपका रैफ्सम डिजीज होती है, क्या होती है, ऑप्शन टू। नेक्स्ट है अकॉर्डिंग टू एनडीपीएस एक्ट, जो narcotic drug and psychotropic substance act की बात हो रही है, 1985 का एक्ट है, आपको ये भी याद रखना है, है ना। तो इसमें कह रहे हैं which of the following is not considered as coca derivative. तो कोका डेरिवेटिव के बारे में कौन सा है जो इसमें से कोका डेरिवेटिव के बारे में सही नहीं है। देखो crude cocaine that is any extract of coca leaf which can be use directly और indirectly for the manufacture of cocaine. कह रहे हैं crude cocaine that is any extract of coca leaf, coca leaf का कोई एक्सट्रैक्ट है जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कोकेन की मैन्युफैक्चर में यूज है, तो बिल्कुल सही है ये तो। ठीक है, ecgonine and all the derivative of ecgonine from which it can be recovered, तो ये भी सही है। फिर कह रहे हैं cocaine that is methyl ester of benzoyl ecgonine, है ना, methyl ester of benzoyl ecgonine and its salt. Next है all preparations containing less than 0.1% of cocaine. देखिए ये लास्ट वाला ही गलत लिखा हुआ है क्योंकि इसमें क्या होता है ऑल प्रेपरेशंस कंटेनिंग, अगर यहाँ पर ये लेस देन की जगह मोर देन होता तो आपका सही होता है ना। तो ये होता है आपका all preparations containing more than होता है, तो आपका ना ऑप्शन ये डी ही गलत लिखा हुआ, बाकी सारी बातें सही लिखी हुई है ना। नेक्स्ट है match the correct pair of morphological class of drug and example, है ना। तो आपने मैच करना है, एक तरफ ड्रग दी उनके एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, मतलब कि इसमें ना पार्ट दिया हुआ है कि भाई कौन सी ड्रग का कौन सा पार्ट है। देखिए रूट कौन सी ड्रग की पढ़ते हो, क्वेशिया, टर्मरिक, कुर्ची और वोल्फिया। तो मेरे हिसाब से ए का फोर आपको पता है, रोवोल्फिया की रूट यूज होती है, कुर्ची का बार का आपको याद होगा, डी का टू, डी का थ्री होगा, है ना।
तो अब देखो ए के फोर से आप दो ऑप्शन पे आ रहे हो, देखो ए का फोर लगाओगे तो ये ऑप्शन बी और डी काट दो, ए के फोर से आप दो ऑप्शन पे आ गए। अब आपको डी का पता है थ्री होगा, तो डी का थ्री आपको देखिए ऑप्शन ए में मिला है, बाकी अब आप ऑप्शन सी भी काट दोगे, आपको दो ऑप्शन आते थे तो आपका आंसर निकल के आ गया। बाकी वुड्स के लिए आपका जो है बी का, अ, वन है, क्वेशिया जो होता है उसका वुड यूज किया जाता है, और राइजोम्स के लिए टर्मरिक हो गया। ओके, तो ये डिफरेंट डिफरेंट आपकी कोग्नोसी में ड्रग है, कौन सी ड्रग का कौन सा पार्ट यूज होते हैं, वहाँ से क्वेश्चन है। ऑप्शन ए मेरे हिसाब से बच्चों का क्लियर है। नेक्स्ट है give the correct match from the following category of alkaloid, है ना। तो यहाँ पर भी आपने मैच करना है, एल्कलॉइड की कैटेगरी आप लोगों को दी हुई है ना। तो इमिडाजोल एल्कलॉइड में कौन सी ड्रग पढ़ते हो, पिलोकार्पिन इमिडाजोल एल्कलॉइड आता है, पिलोकार्पस जैबोरेंडी से ऑब्टेन होता है। तो ऑप्शन देखिए ए का हो जाएगा थ्री। अभी ए का थ्री आने से आप कितने ऑप्शन पे आ गए, देखो ऑप्शन ए काट दो, ऑप्शन डी काट दो, ए के थ्री से दो ऑप्शन पे आ गए। इंडोल एल्कलॉइड में आपको पता है रिजर्पिन आता है, बी का टू, बी का टू कौन सा ऑप्शन में, दोनों में है। आइसोक्विनोलिन में आपका पापावरिन आ जाएगा, है ना। तो सी का आपका है वन, सी के वन से आए आप ये भी काट दो, अब बी काट दो, सी हो गया। बाकी आपका कौन सा स्टीरोइडल एल्कलॉइड जो होते हैं, स्टीरोइडल एल्कलॉइड में हमारा कौन सा आ जाएगा, ये कुर्ची का कोनेसिन है ना, कुर्ची आपका स्टीरोइडल में आता है ना, तो ये कोनेसिन आ जाएगा। डी का आपका क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी मेरे हिसाब से आप लोगों को समझ आ चुका है, है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चन बिल्कुल ईजी होते हैं। जैसे lymphatic system consisting of all of the following except, तो लिम्फेटिक सिस्टम होता है इसमें सारे के सारे मतलब कि इसमें इंक्लूड है एक को छोड़ के। तो ब्लड देखिए, ब्लड तो लिम्फेटिक सिस्टम में होता ही नहीं है ना, ब्लड ऑप्शन जो है ए ही आपको एक्सेप्ट में आ जाएगा ब्लड। बाकी लिम्फ नोड्स होते हैं, लिम्फेटिक वेसल्स होती है, लिम्फ होता है, है ना। तो ये ब्लड नहीं होता, लिम्फ में ब्लड नहीं होता। जैसे normal human blood pH, human जो ब्लड का पीएच होता है वो आप लोगों ने बताना, तो याद रखना सेवन पॉइंट थ्री फाइव से सेवन पॉइंट फोर फाइव हमारा ब्लड का पीएच होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है barrier in patient counselling. Patient counselling जो पढ़ते हैं उसमें कौन कौन से बैरियर्स आते हैं, कह रहे फार्मासिस्ट रिलेटेड बैरियर्स होते हैं, पेशेंट रिलेटेड बैरियर्स होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन रिलेटेड बैरियर्स होते हैं, या ऑल, है ना। तो बैरियर्स ना आपके सारे ही आते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा all. Next, which vaccine is a suspension of living cells of a strain of mycobacterium tuberculosis, है ना। कौन सी वैक्सीन है जो सस्पेंशन है living cells of mycobacterium tuberculosis and was developed by Calmette and Guerin nineteen six, nineteen zero six, है ना। तो आपका जो है Calmette and Guerin B C G आपको याद आ रहा होगा, सी से कालमेट, जी से Guerin, bacillus of Calmette and Guerin, है ना, बीसीजी वैक्सीन 1906 में। तो ये ट्यूबरक्लोसिस के अगेंस्ट यूज किया जाता है। तो देखो वही है बस आपका आंसर, तो ऑप्शन बी हो गया बीसीजी वैक्सीन, है ना। नेक्स्ट है pentavalent vaccine provide protection against. तो पेंटावेलेंट वैक्सीन जो है किसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है आप लोगों ने बताना है, है ना। तो देखो डीपीटी दिया है, हेपेटाइटिस बी दिया है,
एच इन्फ्लुएंजा टाइप बी है या डीपीटी जो है, ये देखो ऑप्शन देख लो आप, है ना, कौन सा होगा। तो पेंटावेलेंट की बात हो रहा है, डीपीटी में मतलब कि तीन आ गई, डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटेनस तीन आ गई है ना, तो बाकी दो कौन सी है वो आप लोगों ने बताना है पेंटावेलेंट वैक्सीन में, है ना। तो देखो इसका ऑप्शन ए होगा भाई, एक तो डीपीटी होता है पेंटावेलेंट में, एक हेपेटाइटिस बी होता है और एक होता है H influenza type B, option A हो जाएगा। जैसे पीपीआई इज, तो ये प्रोटॉन पंप इनहिबिटर नहीं है, देखो ऑप्शन में है ही नहीं आपका। तो पेशेंट पैकेज इंसर्ट है, profile package insert, patient package import या नन, तो ये होता है पेशेंट पैकेज इंसर्ट होता है ऑप्शन ए। नेक्स्ट है स्मॉल पॉक्स, पॉक्स वैक्सीन क्या है भाई? स्मॉल पॉक्स वैक्सीन बैक्टीरियल है, टॉक्सोइड है, एंटीसीरम है, वायरल वैक्सीन है। तो स्मॉल पॉक्स ना हमारी वायरल वैक्सीन है, तो आपको पता होना चाहिए कौन सी बैक्टीरियल वैक्सीन है, कौन सी वायरल वैक्सीन है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है non proprietary name of the drug is. देखिए ब्रांडेड नेम ना प्रोप्राइटरी होते हैं, बीपी से याद कर लो, बीपी से ब्रांडेड जो होते हैं प्रोप्राइटरी होते हैं। तो नॉन प्रोप्राइटरी कौन से हैं? Code name of drug, chemical name of drug, brand name of drug या जेनरिक। तो नॉन प्रोप्राइटरी हमारे जेनरिक नेम होते हैं। ओके, ऑप्शन क्या हो जाएगा? D. Next which dosage form is typically use for administration of insulin. Insulin के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कौन सा डोजेस फॉर्म यूज किया जाता है? इंजेक्शन, टैबलेट, ऑइंटमेंट या कैप्सूल। तो इंसुलिन को सबकुटेनियस इंजेक्शन के आ, से एडमिनिस्टर किया जाता है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा इंजेक्शंस की फॉर्म में, है ना। नेक्स्ट है ग्लूकोमा का ड्यू टू इंक्रीज। तो ग्लूकोमा जो होता है उसमें क्या इंक्रीज होता है? Intracranial pressure, intraocular pressure, intravascular या इंट्रा एल्म्यू एल्यूमिनल इंट्राल्यूमिनल प्रेशर है ये। तो ग्लूकोमा में ना इंट्राओकुलर प्रेशर जो होता है वो इंक्रीज हो जाता है। Normal intraocular pressure ten to twenty one M M of H G होता है, लेकिन in glaucoma it is more than twenty two M M of H G. Okay, तो आपका आंसर ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट है which of the following filler is use to make the bulk of the tablet का बल्क जो है बढ़ाने के लिए कौन से फिलर जो है यूज किए जाते हैं, है ना। तो ये हमारे डाइलुएंट्स ही होते हैं, फिलर को वैसे भी डाइलुएंट बोला जाता है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है dash is the Latin term for a mouth wash. Mouth wash के लिए लैटिन टर्म आपने बताना है, कोलीरियम है, कोलिनेरियम है और स्टीली है या कोलिटोरियम। तो माउथ वॉश के लिए आपसे लैटिन टर्म पूछा गया है ना, तो माउथ वॉश होता है कोलिटोरियम। ओके, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन डी कोलिटोरियम आपका माउथ वॉश, माउथ वॉश होता है। और स्टीली, और ये वर्ड मैंने आपको ईयर के लिए बताया, और स्टीली आपका ईयर ड्रॉप होता है। कोलुनेरियम नेजल वॉश होता है, कॉलेरियम आई वॉश है ना, इस आई को ना आई से रिलेट करो, इस कोलुनेरियम इसको नेजल वॉश से रिलेट करो। नहीं sir, non uniformity of tablet coating. देखिए लैमिनेशन तो लेयर्स में सेपरेट होंगी टैबलेट्स, कैपिंग में टॉप या bottom crown of tablet from the main body of the tablet separate हो जाता है ना। स्टिकिंग में टैबलेट अडेयर हो जाएगी डाई वॉल से, बचा क्या मॉडलिंग, ऑप्शन बी है ना।
तो मॉटलिंग हो जाएगा आपका आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है in dry heat sterilization method bacteria are killed due to. तो ड्राई हीट में बैक्टीरिया किल्ड कैसे होते भाई? ऑप्शन देखो, reduction of essential cell constituents, halogenation होता है, ऑक्सीडेशन या प्रेसिपिटेशन। तो ड्राई हीट जिसमें आप हॉट एयर ओवन यूज करते हो, है ना, तो इसमें आपका क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, एसेंशियल सेल कॉन्स्टिट्यूएंट्स का ऑक्सीडेशन या डिनेचुरेशन होता है ड्राई हीट में। और जो आपका मॉइस्ट हीट होता है ना, उसमें क्या होता है, कोएगुलेशन होता है, है ना। और गैसेस में अल्काइलेशन होता है और रेडिएशन में लीथल म्यूटेशन पढ़ते हो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, क्या हो गया, oxidation, option C. Next question है injection are generally sterilized by dash method. देखिए इंजेक्शंस को स्टेरिलाइज करने के लिए जनरली तो आ, हमारा मॉइस्ट हीट यूज होगा, बाकी जो injection where fixed oil use as a vehicle वहां पर ड्राई हीट यूज करना है। ओके बच्चों, तो यहाँ पर जो है injection are generally sterilized by, तो इसके लिए मॉइस्ट हीट स्टेरिलाइजेशन होगा, ऑप्शन बी। जैसे फाइट और flight response is primarily mediated by which part of nervous system. Flight और जो है, फ्लाइट और जो फाइट और फ्लाइट रेस्पॉन्स है ना, देखिए somatic nervous system, central nervous system, parasympathetic nervous system है सिंपैथेटिक। तो ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो इमरजेंसी के टाइम पे, स्ट्रेस के टाइम पे जो एक्टिवेट होता है सिंपैथेटिक है ना, जिसमें क्या होगा, हार्ट रेट ज़्यादा हो जाएगा, टैकीकार्डिया हो जाएगा, ब्रोंकोडाइलेशन हो जाएगा, है ना। तो ये आपका जो इमरजेंसी के टाइम पे काम करता है, तो इसको ना फाइट एंड फ्लाइट रिस्पॉन्स भी कहा जाता है। ओके, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। Next, which of the following is false, इसमें से कौन सा गलत है? कह रहा है alimentary canal is nine metre long tube extended from mouth to anus through which food pass. कह रहा है एलिमेंट्री कैनाल जो है नौ मीटर लंबी होती है, लॉन्ग ट्यूब होती है जो एक्सटेंड होती है कहाँ से, माउथ से एनस तक, है ना, जिससे अपना फूड पास होता है। फिर कह रहा है सलाइवरी ग्लैंड आर टू पेयर, तो सलाइवरी ग्लैंड टू नहीं थ्री पेयर्स होती है, तो ये गलत हो गया भाई, गलत बात है, ऑप्शन बी गलत है। बाकी वेट ऑफ लीवर, तो लीवर ना लार्जेस्ट ग्लैंड बॉडी की ना लीवर होता है ना, और लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन भी लीवर कह सकते हो। वैसे लार्जेस्ट ऑर्गन तो आपका स्किन होता है, बट इंटरनल ऑर्गन की बात करेंगे तो लीवर आ जाएगा। तो वेट ना लीवर का पंद्रह सौ ग्राम लिखा हुआ है, अबाउट सही है, मतलब अबाउट पंद्रह सौ ग्राम होता है। और रिब्स ट्वेल्व होती है पेयर्स में भी हमें पता है, तो ऑप्शन बी हो गया, हमें फॉल्स बताना था। जैसे प्रोस्टाग्लैंडिन क्या है भाई, amino autacoid, peptide autacoid, plasma kinin, lipid derive autacoid. तो मैंने आपको अमीनो ऑटोकोइड में हिस्टामिन और सीरोटोनिन बताया है, है ना। और आपके जो है लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स में एलपी एलपी से याद रखते हो। लिपिड डिराइव में कौन कौन सा, prostaglandin, leukotrienes and platelet activating factor. तो आंसर तो ऑप्शन डी हो गया, लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स में प्रोस्टाग्लैंडिन्स आएगा। बाकी पेप्टाइड ऑटोकोइड्स जो होते हैं उसमें प्लाज्मा काइनिन आता है, जिसमें कैलिडिन और ब्रैडिकाइनिन आता है, और एक एंजियोटेंसिन आता है इसमें, है ना।
ठीक है, आंसर हो गया डी। नहीं सर, डेक्स्ट्रोमिथोर्फन क्या है? कफ सप्रेसेंट है जो आपके एंटीटसिव्स होते हैं। म्यूकोलिटिक्स जो म्यूकस को ब्रेक डाउन करेंगे, जैसे कि आपका आ, वो होता है ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन, कार्बोसिस्टीन होता है। एक्सपेक्टोरेंट्स को म्यूकोकाइनेटिक्स भी कहते हो। एक्सपेक्टोरेंट्स में आपके एक तो होते हैं ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर्स आते हैं और एक आपके म्यूकोलिटिक्स आते हैं जो मैंने आपको बताया है ना। ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर्स में guaifenesin, balsam of tolu, वस्का, सोडियम एंड पोटाशियम सिट्रेट आता है, ये सब आते हैं ना, सोडियम आयोडाइड आता है, है ना, मतलब पोटाशियम आयोडाइड। तो ये सब आपके ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर्स होते हैं। तो देखिए आपसे डेक्स्ट्रोमिथोर्फन का पूछा बच्चों, यहाँ पर डेक्स्ट्रोमिथोर्फन क्या है, तो एंटीटसिव्स में आता है, है ना। तो जो आपके एंटीटसिव्स में ओपियोइड में कोडिन, फोलकोडिन, पता नॉन ओपियोइड्स जो एंटीटसिव्स होते हैं, है ना, उसमें आपका जो होता है नोस्कैपिन, डेक्स्ट्रोमिथोर्फन, क्लोफिडियानोल पढ़ते हो, है ना, नोस्कैपिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, क्लोफिडियानोल, वो आपका डेक्स्ट्रोमेथोर्फन है, ये एंटीटसिव्स होता है, कफ सेंटर को सप्रेस करेगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है noise is measured in units of, तो नॉइज जो होता है ना उसकी यूनिट पूछी हुई है, डेसिबल है, सेंटीमीटर, मीटर या नन, तो ये ना ऑप्शन ए डेसिबल है ना, डेसिबल में इसको मेजर किया जाता है। नहीं सर, मॉलिक्यूल ऑफ इरिथ्रोज कंटेन, तो भाई इरिथ्रोज जो है इसमें कितने कार्बन प्रेजेंट है, तो जब आप मोनोसैकेराइड पढ़ते हो तो उसमें तीन कार्बन वाले को क्या बोलते हो, ट्रायोज बोलते हो, चार वाले को टेट्रोज बोलते हो, पांच वाले को पेंटोज बोलते हो, छह वाले को हेक्सोज बोलते हो। तो ये इरिथ्रोज जो होता है चार कार्बन वाला है, ऑप्शन ए हो जाएगा। इरिथ्रोज क्या है, चार कार्बन वाला, थ्री कार्बन वाला ट्रायोज में जैसे आपके ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट जो होता है ना, ग्लिसरल्डिहाइड और D H A P dihydroxy acetone phosphate, वो ट्रायोज होते हैं, है ना। और आपका पेंटोज में जैसे आपका राइबोज शुगर होता है वो पेंटोज होता है, तो ये ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट है वन हो गया, मतलब which nutrient play a critical role in the formation of collagen, wound healing and maintaining the integrity of skin and mucous membrane. तो कोलाजन के सिंथेसिस के लिए रिक्वायर्ड तो कौन सा विटामिन, आपको हमेशा बताती हूँ विटामिन सी की हम बात करते हैं ना, जिसको एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हो, क्या बोलते हो, एस्कॉर्बिक एसिड भी जिसे कहते हो। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, स्कर्वी डिजीज होती है, क्या होती है, स्कर्वी डिजीज होती है। और विटामिन सी जो है कोलाजन के सिंथेसिस के लिए रिक्वायर्ड होता है, टायरोसिन के मेटाबॉलिज्म के लिए और आयरन के अब्जॉर्प्शन के लिए भी रिक्वायर्ड होता है। विटामिन सी का स्ट्रक्चर होता है सिमिलर टू हेक्सोज, और विटामिन सी सिट्रस फ्रूट में प्रेजेंट होता है, खट्टे फल में, है ना। और ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही हो गया। नेक्स्ट है conjunctival xerosis is occurred due to deficiency of which of the following vitamin. तो देखिए जब आप विटामिन ए की बात करते हो रेटिनॉल की, तो रेटिनॉल की डेफिशिएंसी से क्या क्या होता है, बाइटोट स्पॉट आता है एक, तो क्या होता है Bitot spot, conjunctival xerosis, xerophthalmia, ये सारे जो है आपके विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, विटामिन ए ऑप्शन डी में दिया है। विटामिन के ब्लड की क्लोटिंग के लिए रिक्वायर्ड होता है, ब्लड की क्लोटिंग के लिए दो सात नौ दस क्लोटिंग फैक्टर के एक्टिवेशन के लिए रिक्वायर्ड होता है।
दो सात नौ दस क्लोटिंग फैक्टर के एक्टिवेशन के लिए रिक्वायर्ड होता है विटामिन के। विटामिन के की डेफिशिएंसी से डिफेक्टिव ब्लड क्लोटिंग हो जाएगा, हेमरेज हो जाएगा, ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स हो जाएंगे, है ना। विटामिन सी का बता दिया। विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन होता है, इसमें कोबाल्ट प्रेजेंट होता है, कोरिन रिंग होता है, सेंटर में कोबाल्ट प्रेजेंट होता है। और विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होता है। Next specific test for identify imidazole ring in amino acid. Amino acids जो होते हैं उनमें इमिडाजोल रिंग प्रेजेंट है, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए कौन सा टेस्ट है ये आप लोगों ने बताना है, है ना। Imidazole ring containing amino acid का नाम बताओ मुझे पहले, कौन सा होता है? हिस्टिडिन होता है। कौन सा होता है? Histidine. Imidazole ring containing amino acid is histidine. तो इसके लिए आपका पोलिस टेस्ट आता है। कौन सा टेस्ट आता है बच्चों? पोलिस टेस्ट। कौन सा ऑप्शन में दे रखा है? ऑप्शन ए पोलिस टेस्ट, है ना। तो मिलन्स टेस्ट आपका टायरोसिन अमीनो एसिड के लिए होता है। टायरोसिन अमीनो एसिड के लिए कौन सा होता है? मिलन्स टेस्ट होता है, है ना। नेक्स्ट है identify the active constituents of black mustard. तो ब्लैक मस्टर्ड जो होता है ना, इसमें क्या प्रेजेंट है? चरंटीना, सिनिग्रीना, प्रूनासिन या अमाइगडालिन। प्रूनासिन और अमाइगडालिन तो आपके साइनोजेनेटिक ग्लाइकोसाइड होते हैं। ये तो आपका अमाइगडालिन तो बिटर आलमंड में होता है, प्रूनासिन वाइल्ड चेरी में होता है, ठीक है। तो आपका जो ब्लैक मस्टर्ड में ना सिनिग्रिन होता है, ऑप्शन टू। सिनिग्रिन किसमें प्रेजेंट है? ब्लैक मस्टर्ड में। देखो ब्लैक मस्टर्ड आपका आइसोथायोसाइनेट ग्लाइकोसाइड में आता है, है ना। तो इसमें सिनिग्रिन प्रेजेंट है। ब्लैक मस्टर्ड का सोर्स है ripe seed of Brassica nigra Cruciferae, इसकी फैमिली होती है। Next one of the isothiocyanate glycoside black mustard is used as. तो ब्लैक मस्टर्ड का यूज पूछा हुआ है। नर्वाइन टोनिक है, डिमल्सेंट सेडेटिव है, काउंटर इरिटेंट है, स्टिमुलेंट एक्सपेक्टोरेंट है। तो ना ये काउंटर इरिटेंट होता है। क्या होता है? Option three counter irritant. Next what is the use of सफेद मूसली, one of the saponin glycoside. Saponin glycosides की ड्रग में आपका आता है डायस्कोरिया, सफेद मुसाली, लिकोरिश, तावरी, ब्राह्मी, जिनसेंग, मोमोडिका, सनेगा एंड कुएलिया एंड गोखरू, है ना। तो सफेद मुसाली जो है इसका यूज पूछा है। जनरल टॉनिक है, डायूरेटिक है, गैलेक्टोगोगियो है या नर्वाइन टॉनिक है। तो ये आपकी होती है जनरल टॉनिक होती है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? वन। ओके, सफेद मुसाली का इसमें सोर्स लिखा हुआ है peel tuberous root of Chlorophytum borivilianum, Liliaceae family इसकी, हीकोजैनिन प्रेजेंट होता है इसमें, और जनरल टॉनिक और एफ्रोडीसिएक होती है। Next what is the biological source of bitter almond का सोर्स बताना है। Dried bark of Prunus serotina, dried ripe seed of Prunus amygdalus, है ना। तो इसमें अमाइगडालिन प्रेजेंट है बिटर आलमंड में, तो वहीं से इसका सोर्स है dried ripe seeds of Prunus amygdalus, इसमें अमाइगडालिन प्रेजेंट है, साइनोजेनेटिक ग्लाइकोसाइड्स में ये आता है, है ना। तो आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन टू हो गया। ओके, तो इसमें साइनोजेनेटिक ग्लाइकोसाइड्स में आपके बिटर आलमंड और वाइल्ड चेरी के बारे में लिखा हुआ है। बिटर आलमंड का सोर्स है dried ripe seeds of Prunus amygdalus और फैमिली रोजेसी है दोनों की। अमाइगडालिन प्रेजेंट होता है। वाइल्ड चेरी का सोर्स है प्रूनस सीरोटिना, फैमिली वही रोजेसी और प्रूनासिन प्रेजेंट होता है, साइनोजेनेटिक ग्लाइकोसाइड सही है। Next source of Alexandria senna, senna हमारी एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स में आती है, है ना। इंडियन सेना होता है और अलेक्जेंडर सेना होता है। इंडियन सेना होता है Cassia angustifolia, Alexander senna Cassia acutifolia, senna की फैमिली लेगुमिनोसी है। तो केशिया एक्यूटिफोलिया दे रखा है आपको ऑप्शन फोर में, है ना। बाकी केशिया एंगुस्टिफोलिया इंडियन सेना हो गया, और एक केशिया ओबोवाटा डॉग सेना होता है, जो सेना के अडल्ट्रेंट होते हैं, है ना। डॉग सेना और पालथे सेना, ये सेना के अडल्ट्रेंट होते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन फोर हो गया। नेक्स्ट तो सेना के बारे में लिखा हुआ है भाई, सेना जो है इंडियन senna, Cassia angustifolia, Leguminosae family, sennoside A and B present, senna purgative होता है। अलेक्जेंडर सेना जो होता है इसका सोर्स भी वही है आपका क्या, आ, इसका केशिया एक्यूटिफोलिया फैमिली वही Leguminosae, sennoside A and B present purgative होता है। सेना पोड्स जो होता है dried ripe fruit of Cassia angustifolia और केशिया एक्यूटिफोलिया लेगुमिनोसी फैमिली वही, और sennoside A and B present purgative ये भी होता है। जैसे xanthoproteic test is positive for, तो ज़ैंथोप्रोटिक टेस्ट जो होता है ना हमारा वो एरोमेटिक अमीनो एसिड्स के लिए होता है। किसके लिए होता है? एरोमेटिक अमीनो एसिड जो होते हैं ना उन सब के लिए आपका क्या होता है, जैसे फिनाइल एलिन हो गया, ट्रिप्टोफन हो गया, टायरोसिन हो गया, तो इनके लिए ज़ैंथोप्रोटिक टेस्ट होता है। नेक्स्ट है group of adjacent nucleotide are joint together by. देखिए जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं ना, जिसमें क्या होता है हमारा आ, बेस होता है, शुगर होता है, फॉस्फेट होता है, न्यूक्लियोटाइड्स हमने पढ़े थे। तो इन ये ज्वाइंट होते हैं आपस में कैसे, ये बताना है। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है, peptide bond, ionic bond, covalent bond, तो इनमें हमारा होता है ऑप्शन ए होता है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड होता है। कौन सा? ऑप्शन ए, है ना। तो बता रखा है कि फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड क्या होता है, कोवलेंट लिंकेज होता है between the phosphate of one nucleotide, एक न्यूक्लियोटाइड के फॉस्फेट और जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है दूसरा न्यूक्लियोटाइड, जो दूसरा न्यूक्लियोटाइड है उसका O H group to the three carbon of the deoxy sugar in the adjacent nucleotide. Okay, तो ठीक है, एक न्यूक्लियोटाइड का तो ओ एच ग्रुप हो गया और दूसरे का आपका जो है डीऑक्सी शुगर के मतलब कि कह रहे हैं फॉस्फेट, एक न्यूक्लियोटाइड का तो फॉस्फेट ग्रुप है और दूसरे में जो शुगर है ना, शुगर का जो ओ एच ग्रुप होता है उसके बीच में होता है, है ना। तो ये शुगर फॉस्फेट बैकबोन, इसको ना डी, जो आपका जैसे D N A R N A में होता है, तो इन्हें बैकबोन भी बोलते हो, है ना, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को। जैसे normal value of haemoglobin for male के लिए thirteen to eighteen gram per D L, मतलब डेसीलीटर, है ना, twenty five to thirty three gram per D L, forty to fifty per M M cube या thirty to thirty five gram per D L. तो ऑप्शन ए हो जाएगा हीमोग्लोबिन की नॉर्मल वैल्यू मेल के लिए option A thirty thirteen to eighteen gram per D L. Next है हम arrange the following fatty acid in decreasing order of their unsaturation, highest to lowest ना। तो अनसैचुरेशन मतलब कि डबल बॉन्ड है ना। तो मैंने आपको बता रखा है, देखिए स्टीयरिक एसिड तो क्या है, सैचुरेटेड है, तो इसमें तो एक भी डबल बॉन्ड प्रेजेंट नहीं है। डिक्रीजिंग ऑर्डर मतलब पहले वो सबसे ज़्यादा वाला फिर सबसे कम वाला, तो स्टीयरिक एसिड सबसे लास्ट में लिख दो भाई, तो और सब में ज़्यादा ही है, तो सबसे लास्ट वाला देखो एक ही ऑप्शन है सी, जिसमें लास्ट में पी लिखा हुआ है, तो आपको ने कुछ नहीं करना था, आपका आंसर निकल के आ गया। बाकी आपको पता है ओलिक एसिड में एक डबल बॉन्ड है, मतलब कि इसके बाद ओलिक एसिड आएगा जो कि आपको क्यू में दिया है। लिनोलिक एसिड में दो डबल बॉन्ड है, फिर एस आना था। लिनोलिनिक में आपके तीन है, फिर आर आना था। उसके बाद आपका जो है एराकिडोनिक एसिड में चार होते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन सी क्लियर है।
नेक्स्ट है which of the following is not a lipid, इनमें से कौन सा जो लिपिड ही नहीं है ये बताओ एक बारी। कह रहे प्रोटीन्स है, ऑयल्स है, वैक्स है, फैट। तो देखिए प्रोटीन थोड़ी ना लिपिड है, प्रोटीन्स तो भाई प्रोटीन तो प्रोटीन है जो अमीनो एसिड से मिलकर बने हैं भाई, लिपिड अलग है प्रोटीन अलग है, है ना, तो ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट है act of passing the urine to the exterior, तो इसे क्या कहोगे, मिक्टुरेशन कहोगे, एन्यूरिया तो एब्सेंस ऑफ यूरिन होता है, एलोपेसिया या नन, तो आपका मिक्टुरेशन हो जाएगा ऑप्शन ए, है ना। नेक्स्ट है maximum active activity of enzyme does not occur, enzyme की एक्टिविटी कौन सा, मतलब कि टेम्परेचर पीएच दी उन पे एंजाइम की एक्टिविटी नहीं होती। देखिए ऑप्टिमम टेम्परेचर पर होते हैं, ऑप्टिमम पीएच पर भी होंगे, पीएच फाइव टू नाइन भी सही है, लेकिन जीरो डिग्री सेल्सियस जो होता है उस पर एंजाइम एक्टिव नहीं हो-, नहीं होते, है ना। नेक्स्ट है organ associated with the left of stomach, stomach जो होता है हमारा उसके लेफ्ट में कौन सा ऑर्गन प्रेजेंट होता है, स्प्लीन होता है, डायफ्राम होता है, डिओडिनम या बोथ ए एंड बी। तो लेफ्ट में ना, स्टमक के लेफ्ट में हमारा स्प्लीन होगा और डायफ्राम भी होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा both A and B. Next है which of the following are correct incorrect about prosthetic group के बारे में कौन सी गलत है, इनकरेक्ट है बताओ। इस टाइप से दो ये स्टेटमेंट है, ऑप्शन इस टाइप से है कि it is a coenzyme और metal ion that is tightly और even covalently bonded to the enzyme protein. Tightly या कोवलेंटली बॉन्डेड होता है एंजाइम प्रोटीन से। Binding of the prosthetic group with the enzyme is temporary. देखो भाई या तो ये कह रहे टाइटली है तो टेम्परेरी तो होगा नहीं, या तो ये सही है या ये सही है, तो आपने बताना गलत कौन सा है, या तो ये गलत होगा या ये गलत होगा। तो प्रोस्थेटिक ग्रुप ना टाइटली बाइंड होता है ना, टाइटली, तो ना गलत तो ये ऑप्शन टू दे रखा है, तो कह रहे हैं ना कौन सा इनकरेक्ट है, तो ये ऑप्शन वन हो जाएगा, ओनली टू, ओनली टू वाला गलत है, फर्स्ट वाला सही है। नेक्स्ट है न्यूक्लियोसाइड इज कंपोज्ड ऑफ, तो मैंने आपको पता है भाई न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं ना, न्यूक्लियोटाइड उसमें तो शुगर होगा, बेस होगा और फॉस्फेट तीनों होते हैं, लेकिन जो न्यूक्लियोसाइड होते हैं उसमें क्या होता है, देखिए शुगर बेस फॉस्फेट तीनों नहीं होंगे, खाली बेस भी नहीं होगा, शुगर मोइटी एंड फॉस्फेट या बेस प्लस शुगर है ना, तो नाइट्रोजन बेस प्लस शुगर होता है, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा nitrogen base plus sugar moiety. Next है फंक्शन ऑफ कनेक्टिव टिश्यू के फंक्शंस क्या है भाई, support and strengthen other tissue, protection, transport and repair, store of store करता है रिजर्व फूड को, है ना, तो एडिपोज टिश्यू जो होता है, है ना, तो आपका आंसर ना सारे ही हो गए, ऑप्शन डी हो गया, कनेक्टिव टिश्यू के फंक्शन सारे हैं। तो what is the molecular formula of glucose का बताना है, तो ग्लूकोज किसमें आता है आपका, मोनोसैकेराइड्स में आता है, हेक्सोज में आता है, छः कार्बन होते हैं इसमें, है ना, तो इसमें देखिए six C six H twelve O six, C six H two नहीं होता, सी सिक्स एच सिक्स भी नहीं होगा, सी सिक्स एच सिक्स तो होगा नहीं, C six H twelve O six होता है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है which among the following is an example of amine autacoid. तो अमीन ऑटोकॉइड में मैंने आपको दो बताया, हिस्टामिन बताया और सीरोटोनिन बताया। ऑप्शन में देखिए आपको थ्री में सीरोटोनिन मिला है, बाकी प्रोस्टाग्लैंडिन, ल्यूकोट्राइन्स और प्लेटलेट एक्टिवेटिंग फैक्टर आपके लिपिड डिराइव ऑटोकॉइड्स में एल पी एल पी से याद कराया, है ना। पेप्टाइड ऑटोकॉइड में एंजियोटेंसिन और ब्रैडिकाइनिन पेप्टाइड में आ जाएगा, प्लाज्मा काइनिन में कैलिडिन और ब्रैडिकाइनिन आते हैं ना।
तो ऑप्शन थ्री हो गया। जैसे human beings are not involve in, है ना, तो मतलब कि इनमें कौन से जो क्लिनिकल ट्रायल्स है उनमें ह्यूमन, ह्यूमन बींग्स इन्वॉल्व नहीं है। कह रहे human clinical trials, clinical trials या प्री क्लिनिकल ट्रायल्स या ओल्ड। देखिए जो प्री क्लिनिकल स्टडीज़ होती है ना वो एनिमल्स पे की जाती है, ह्यूमंस पे नहीं होती। प्री, प्री क्लिनिकल स्टडीज़ जो होती है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। तो अभी देखो एक क्वेश्चन जिसका आंसर हमेशा की तरह आप लोग देने वाले हो, BCG vaccine is a bovine strain of mycobacterium tuberculosis, salmonella typhi, hepatitis virus या पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.